फिफ्टी सिक्स ईशा ने मारा निधि को थप्पड़। निधि के ऐसे चिल्लाने से अहान कमरे के अंदर चला जाता है। निधि अपने हाथ में ब्लैकेट को कसकर पकड़कर चिल्ला रही थी। अहान डेविल स्माइल लिए उसे देख रहा था। निधि का ध्यान जब अहान पर जाता है, वो और ज्यादा गुस्सा हो जाती है और उसे ऊपर तकिया फेंकते हुए बोलती है, ड्रैकुला ही के, ये आपने मेरे साथ क्या किया, वो भी मुझे बिना पूछे। अहान उसके पास आकर उसके ऊपर से ब्लैंकेट हटाते हुए बोला, ये सब तुमने किया है, कोई तो कह रहा था मेरे प्यार को तकलीफ का नाम मत दो, पता नहीं कौन थी वो जिसे मुझसे भी ज्यादा। अहान आगे कुछ बोलता कि निधि उसके मुंह पर हाथ रख देती है और गुस्से में बोलती है, आप चुप रहिए काला नाग, मैं आपसे गुस्सा हूँ। आए। ये कहकर निधि बाथरूम में चली जाती है। अहान ने उसे अपनी टी शर्ट पहना दी थी, लेकिन निधि के बॉडी पर जगह जगह लव बाइट दे और उसके गोरे रंग पर वो साफ दिखा रहे थे। अहान उसे पीछे से टोकते हुए बोला, तुम बाहर आ जाओ, गुस्सा क्या मैं तुम्हारी आरती उतारने वाला हूँ। निधि बाथरूम में आकर हॉट शावर लेती है और अपने बालों को अच्छे से कर शॉर्ट्स और टी शर्ट पहनकर बाहर आती है। सुखा। निधि जब बाहर आती है, अहान कमरे में नहीं था। नैना जी खाने की प्लेट लेकर कमरे में आ गई थी और उनके साथ परी भी थी। अहान को अपने रूम में किसी का आना पसंद नहीं था सिवाय नैना जी के, लेकिन परी से वो क्या बोलता, इसलिए वो खुद ही बाहर चला गया था। निधि नैना जी के हाथ में खाने की प्लेट देखकर जल्दी से सोफे पर बैठ जाती है और खाना खाने लगती है। उसे इतने जल्दी खाता देख नैना जी उसे टोकते हुए कहती है, अरे मेरी बच्ची आराम से खाना खाओ, मुंह जल जाएगा। निधि खाते हुए ही, माँ अभी कुछ मत कहिए, कल से भूखी हूँ, इतने तेज भूख लगी है कि मेरे अंदर हाथी नाच रहे हैं। नैना जी उसके सर पर हाथ फेरकर प्यार से बोली, कितना डरा दिया था तुमने हमें, हमारी तो जान ही निकल रही थी। परी निधि को देखते हुए चिंता भरी आवाज में बोली, पता है छोटे भाई कितने गुस्से थे, मैं बहुत ज्यादा डर गई थी। वैसे तुम गई कहाँ थी, वो भी बिना बताए। निधि परी की बात सुनकर एकदम से शांत हो जाए है और उसे देखने लगती है। उसे अभी भी याद था उसके साथ क्या हुआ था, जिसे सोचकर उसका शरीर डर से कांपने लगता है। उसे ऐसे देख परी और नैना जी घबरा जाती है। नैना जी उसे बाहों में भरकर बोली, ना मेरी बच्ची, हम सब हैं ना, डरो मत, हम तुमसे कुछ नहीं पूछ रहे हैं, शांत हो जा वरना अकडू इंसान हमें गुस्से से ही गोली मार देगा। निधि अंदर से बहुत ज़्यादा डरी हुई थी, पर खुद को कंट्रोल करके वो अपने चेहरे पर मुस्कान लिए नैना जी से कहती है, कुछ नहीं माँ, वो आपको कुछ नहीं करेंगे, हम उनकी गनी छुपा देंगे। नैना जी उसके बालों को सहलाते हुए बोली, पागल लड़की, आराम कर, अब देख तो कैसे मुरझा गई है मेरी बच्ची, अब तुम पूरे वीक बस आराम ही करेगी। निधि नैना जी की बात सुनकर, माँ आप कैसी बात कर रहे हैं, भाई और भाई की शादी है और मैं आराम करूँ? नहीं माँ, मुझे बहुत सारी शॉपिंग करनी है, उन डेविल को अच्छा सबक सिखाना है, थोड़ा पैसा खत्म करूंगी ना तब उन्हें समझ आएगा बीवी से पंगा नहीं लेते। निधि की बात सुनकर नैना जी और परी मुस्कुराने लगती है। तभी वहाँ ईशा और अंश आ जाता है। ईशा निधि को बैक साइड में रख देती है और जाकर खींचकर निधि के गाल पर एक तमाचा मार देती है। ईशा के ऐसा करते ही परी, नैना जी और अंश एकदम से शौक हो गए और ईशा को देखने लगे। दरवाजे पर खड़ा अहान जो अंश से मिलने आया था, ईशा की हरकत देख गुस्से से उसे घूरने लगता है। अंश को जब माहौल को खराब देख अपनी नजरें यहाँ वहाँ घुमाते हुए बोला, ये टेम्परेचर इतना क्यों गिर गया? उद्धरण चिन्ह। अंश पूरे कमरे में नजर घुमाते हुए दरवाजे की तरफ देखता है जहां अहान आग बबूला हुए उसे ही देख रहा था। उसे इतने गुस्से में देख अंश ने अपने चेहरे को अपने एक हाथ ढकते हुए रोनी शक्ल बनाकर कहा, मर गया, इसे भी अभी आना था, अब क्या करूं? हे प्रभु उठा ले, नहीं तो आज ये डेविल मुझे छोड़ेगा नहीं। अहान गुस्से से कमरे में आते हुए अपनी सख्त आवाज में बोला, ये सब क्या हो रहा है यहाँ? अभी के अभी मेरे कमरे से बाहर निकलो सब। अहान का गुस्सा देख सब चुपचाप बाहर जाने लगे। अंश ने ईशा का हाथ पकड़ लिया और उसे खींचते हुए बाहर ले जाने लगा, लेकिन ईशा अपनी जगह से हिली नहीं थी। उसे अहान से डर भी लग रहा था, लेकिन वो निधि को फिर कब मिलेगी यही सोचकर वो फिर से निधि गुस्से से देखते हुए बोली, अक्कल बेच खाई है तुमने निधि, बिना बताए चली गई है, हमारी क्या हालत हो रही थी तुम्हें समझ नहीं आता। अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मेरा क्या होता, अपने दादू का क्या होता। चली गई बिना बताए, मैं आ रही तो मुझे भी लेकर नहीं गई और महान इतनी के फोन बैग में छोड़कर चली गई। तू तू मुझसे बात मत कर। ये कहकर ईशा बाहर जाने लगी, जिसे देख निधि ने उसे खींचकर अपने गले लगा लिया और रोते हुए बोली, सॉरी इशू, मैं आ रही थी वापस तो वहाँ मुझे आरोही दी मिली और वहाँ से वापस आ जाती, इससे पहले ही किसी ने मेरे मुंह पर रूम रख दिया जिससे मैं बेहोश हो गई थी और जब होश में आई मैं जंगल में थी और रात भी हो गई थी। मैं बहुत डर गई थी इशू, फिर पता नहीं कहाँ से बहुत सारे सांप मेरे पीछे पड़ गए। मैंने तो जीने की उम्मीद ही छोड़ दी थी, पूरी रात जंगल में पागलों की तरह भटक रही थी। मुझे सबको बहुत याद आ रही थी, लेकिन मेरे पास कोई नहीं था, जैसे मैं हमेशा अकेली होती हूँ। वो बहुत बुरी है इशू, उन्होंने मेरे साथ कितना बुरा किया। क्या मैं सच में इतनी बुरी हूँ? माँ पापा भाई भी मुझे छोड़कर चले गए, सब मेरे साथ ही होता है इशू, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मेरी बुरी बॉडी दर्द कर रही है। निधि बुरी तरह से रो रही थी। उसे ऐसे देख ईशा ने उसे कसकर गले लगा लिया और उसे शांत कराने लगी। शान जो वहां खड़ा था, निधि की बात सुनकर उसकी मुट्ठियां कस गई थी। उसने बेहद गुस्से से अंश को देखा तो अंश उसे देखते हुए बोला, अभी वो कहीं गायब हो गई है, हमारे आदमी उसे ढूंढ रहे हैं, लेकिन उसने अकेले ये सब नहीं किया है, कोई तो है उसके साथ।
अहान गुस्से से दांत पिसते हुए बोला, मुझे कुछ नहीं पता अंश, वो लड़की मेरे सामने मुझे चाहिए, वरना मुझे भी नहीं पता मैं क्या करूंगा। अंश ने उसे देखते हुए कहा, तू भाभी का ख्याल रख, मैं उसे देखता हूँ। उसकी बात सुनकर अहान ने अंश को घेरी नज़र से देखते हुए कहा, और वो क्लब वाली लड़की एक महीने से ऊपर हो गया है, ऐसी कहा छुप कर बैठी है कि मिस्टर इंडिया हो गई है। अहान की बात सुनकर अंश के माथे पर पसीना आ गया और वो हकलाते हुए बोला, जाने देना यार, क्यों उसका जिक्र करना, अब भाभी है ना, तुम उन पर ध्यान दो, क्यों और लड़की के बारे में सोचना। अहान ने उसे खा जाने वाली नजरों से देखा और बोला, उस लड़की ने अहान मल्होत्रा को बिना उसके मर्जी से हुआ है, उसे मैं इतने आसानी से नहीं छोड़ने वाला। अंश ने अपने माथे का पसीना साफ किया और हकलाते हुए बोला, देख तो भाभी कितनी रो रही है, जा उन्हें शांत कर वरना आज बाढ़ आ जाएगी। अहान अंश को घूर कर देखता है और उसके पीठ पर जोर से मुक्का मारते हुए बोलता है, ये तुम्हारे उस इशू का बदला। अंश ने अपने पीठ पर हाथ रखते हुए रोनी सूरत बनाकर बोला, जास्मीन। अंश के मुंह से जास्मीन का नाम सुनकर अहान की आंखें बड़ी हो जाती है और वो अंश के पीछे उसे मारने के लिए भागता है। अंश जब उसे अपने पीछे आते हुए देखता है, वो ईशा को वहीं छोड़कर सीधा मेंशन के बाहर चला जाता है। अहान उसके पीछे से चिल्लाते हुए बोलता है, तू बाद में मिल मुझे ना, तेरी मैंने लव स्टोरी की बैंड बजाई ना मैं भी डेविल किंग नहीं। अंश मेंशन के बाहर आकर घेरी घेरी सांसें लेते हुए बोला, ओ माय गॉड, ये आदमी इतना खतरनाक क्यों है, लेकिन इसे चिढ़ाने में बड़ा मजा आता है। ये कहकर अंश हंसने लगता है और वापस मेंशन के अंदर चला जाता है। अहान उसके जाते ही जोर से दरवाज़ा बंद करके कमरे के अंदर आ जाता है, जहां निधि अपना फोन लेकर बैठी हुई थी। अहान जाकर उसके हाथ से फोन छीन लेता है और उसके हाथ में दवाई रखते हुए बोला, दवाई खाओ और आराम करो। निधि उसके हाथ से दवाई लेकर, मुझे नहीं खानी, मैं ऐसे ही ठीक हो जाऊंगी। अहान उसे घूरते हुए, पूछ नहीं रहा तुम्हें, चुपचाप दवाई खाओ। निधि बेड पर लेटते हुए मुंह बनाकर बोली, मैं नहीं खाऊंगी, वो बहुत कड़वी है। अहान निधि को उठाते हुए बोला, ठीक आहे मत खाओ, लेकिन चलो उठो, हम हॉस्पिटल जाएंगे, मैं तुम्हें वहां ले जाकर पटक दूंगा, जब तुम ठीक हो जाओगी वापस घर आ जाना। अहान की बात सुनकर निधि का मुंह खुला का खुला रह गया। वो झट से बेड पर उठकर बैठ गई और अपनी शौकंग आवाज में बोली, अरे आप इंसान हैं या नहीं, कितने अड्डू है, सरियल कहीं के कमरे से नहीं सीधा कर से बाहर फेंक रहे हो, वो भी इसलिए क्योंकि मैं दवाई नहीं खा रही। जाए फिर मैं चली माँ के पास सोने, आपको मुबारक हो आपका बेडरूम हुआ है, बड़े अड़ियल कहीं के खुद क्या समझते हैं, हूँ मुझे एटीट्यूड दिखा रहे हैं। ये कहकर निधि बेड से उठकर खड़ी होती है और बाहर जाने लगती है। उसे बाहर जाता देख अहान उसे खींचकर बेड पर बैठा देता है और उसके ऊपर झुकते हुए बड़े रोमांटिक अंदाज में अपनी हुस्की आवाज में बोलता है, स्वीटी पाई, तुम बहुत हॉट हो, एकदम हॉट, किसी लाल मिर्ची की तरह।
अहान की बात सुनकर निधि की आंखें बड़ी हो जाती है और वो अपना मुंह खोलकर उसे देखने लगती है। उसे ऐसे देख अहान उसे देखकर डेविल स्माइल देता है और उसके मुंह में दवाई डालकर उसके मुंह पर पानी का ग्लास लगा देता है। अब तो निधि का मुंह एकदम कड़वा हो गया था, जिस कारण वो जल्दी जल्दी पानी पीकर दवाई निगल लेती है। अहान उसे देखकर बोला, गुड गर्ल स्वीटी पाई। निधि को अब समझ आ गया था उसके साथ क्या हुआ है। वो बुरी तरह से अहान को देखती है। तभी अहान के दरवाजे पर कोई नॉक करता है। अहान जाकर दरवाजा खोल देता है। बाहर अंश खड़ा था और उसके चेहरे पर परेशानी साफ साफ नजर आ रही थी। अहान कुछ बोलता इससे पहले ही अंश बोला, जल्दी नीचे चल, भाभी को लेकर कोई आया है। अहान उसे ऐसे देखता है जैसे कोई अजूबा हो। तभी उनके कान में किसी की चिल्लाने की आवाज़ आती है, जिसे सुनकर निधि के हाथ पैर ठंडे पड़ जाते हैं। जी, लव you to और क्यूट गर्ल, मेरा बर्थडे the twenty fifth of September को होता है। गुल्लू, मिली, परमिता, प्याली, प्रिया दुबे, डेविल परी, प्रणव सिंह, बरखा रानी, किरण, राजबीर, रजनी नरूला, मैरिया, सोलू, प्रियंका श्रीवास्तव, काशुजाज, वंशिखा सोनी, शिवानी मीना, प्रीत, नेमित, दीपिका खन्ना। सबको थनकू एंड जो रह गए हैं उन्हें भी थनकाज, मेरे साइलेंस रीडर्स को भी थैंक्स। च फिफ्टी सेवन सदू ड्रैकुला। निधि की नीचे जाने की हिम्मत ही नहीं हो रही थी, वो चुपचाप बैठी हुई थी। अहान ने उसे देखा और उसे गोद में उठाकर बाहर जाने लगा। अंश पहले ही नीचे जा चुका था। अहान उसके पीछे निधि को गोद में उठाकर आ रहा था। अहान जब नीचे आया सब वहीं बैठे हुए थे। ईशा तो परी का हाथ पकड़कर बैठी हुई थी। अहान निधि को सोफे पर बैठा देता है और उसके पास शान से बैठ जाता है। उन सबके सामने आरोही की मां कविता जी बैठी हुई थी। निधि को देखते ही कविता जी अपनी जगह से खड़ी हो गई और उसे देखते हुए रोते हुए बोली, निधि मेरी बच्ची कैसी है तू? इतने दिन हो गए मैं तुमसे मिली नहीं और जब घर गई तो पता चला तुम यहाँ रहती हो। अब मैं आ गई हूँ ना, चल हम हमारे घर चलते हैं। दादू नहीं हुए तो क्या हुआ, हम सब हैं ना तुम्हारे साथ। निधि उसे अपनी आंखें बड़ी करके देखने लगी। इतने साल हो गए वो और दादू अकेले रहते थे, पर कविता जी ने कभी उसे ये नहीं कहा था, फिर आज अचानक क्यों? अचानक उसे आरोही की बातें और उसकी हरकत याद आ गई, जिसे सोचकर निधि डर से कांपने लगी। अहान जो उसके पास बैठा था निधि को ऐसे देख उसकी ठुड्डी को पकड़कर उसके चेहरे को अपनी तरफ करके गुस्से में बोला, किससे डर रही हो तुम? तुम अहान मल्होत्रा की बीवी हो। The great Business take on Ahaan Malhotra, the black king cobra. तुम्हें किसी से डरने की जरूरत नहीं है, समझी ना? निधि उसे अपनी मासूम सी नजरों से देखने लगी और धीरे से बोली, ये बात प्यार से भी समझाई जा सकती थी ना, यहाँ भी एटीट्यूड दिखाने की क्या जरूरत थी, अकडू कहीं का। कभी प्यार से बात ही नहीं करता हूँ। सड्डू ड्रैकुला। अहान उसकी बात सुनकर उसे देखते हुए बोला, इसका हिसाब लिया जाएगा बच्ची, और you known I am true devil.
अहान की बात सुनकर निधि का मुंह बन जाता है। अहान उसकी ठुड्डी को छोड़कर कविता जी को देखते हुए बड़े एटीट्यूड से बोला, वो क्या है ना, हम निधि को वहां भेजकर आपके जैसा नहीं बनाना। कहा ये मासूम सी लड़की और कहा आप डायन, अगर मेरी वाइफ वहां जाकर आपके जैसी हो गई तो हमारे तो लेने के देने पर जाएंगे। अहान के मुंह से कविता जी के लिए मुंह पर डायन सुनकर सब अहान को देखने लगे। कविता जी भी अपनी आंखें बड़ी करके उसे देखने लगी। उसने गुस्से से उसे देखा और बोली, कैसे बेशर्म लड़के हो तुम, तुम्हारे सामने एक औरत खड़ी है और तुम उसे मुंह पर डायन बोल रहे हो। कविता जी को बड़ा गुस्सा आ रहा था, पर इतने लोगों के सामने अपनी बेइज्जती होती देख वो और आग बबूला हो गई। कविता जी को बात सुनकर अहान ने उसे देख टेढ़ी मुस्कान दी और बोला, तो आपको मेरा डायन बोलना पसंद नहीं आया, कोई बात नहीं, फिर आप चुड़ैल हो और मेरी निधि मुझे ऐसी ही इनोसेंट ही पसंद है। कविता जी अब गुस्से से अपनी जगह से उठ गई और चिल्लाते हुए बोली, तुम इस मनहूस के लिए मुझे चुड़ैल बोल रहे हो मुझे। अहान को अब गुस्सा आने लगा था। निधि को कविता जी के ऐसा बोलना बिल्कुल पसंद नहीं आया था। अहान ने फिर भी खुद को कंट्रोल करते हुए अपने दांत पिसते हुए कहा, निधि अगर मनहूस है तो ठीक है, अब देखना वो कैसे आपके ऊपर कुंडली मारकर बैठ जाती है, क्योंकि इस मनहूस का पति शनि है, शनि देखना अब क्या होता है। और अब निकलो मेरे घर से, तुम्हारी इतनी औकात नहीं कि तुम अहान मल्होत्रा के घर में खड़ी रहो। कविता जी उसे गुस्से से देख निधि को उंगली दिखाते हुए बोली, देख लूंगी तुझे मैं, अब इस मासी के एहसास भूल गई तुम। कविता जी को खड़ा देख अहान जोर से चिल्लाया, विक्रम विक्रम। विक्रम मल्होत्रा मेंशन का हेड बॉडीगार्ड था जो वहां के सिक्योरिटी को हैंडल करता था। अहान के ऐसे चिल्लाने से विक्रम भागता हुआ घर के अंदर आता है और अहान के सामने सर झुकाकर बोलता है, यस बॉस। अहान गुस्से से इस औरत को धक्के मारकर बाहर निकालो और ध्यान रहे ये औरत डर कभी यहाँ नजर नहीं आनी चाहिए। अहान का ऑर्डर मिलते ही विक्रम कविता जी का हाथ पकड़ता है और उसे खींचते बाहर लेकर चला जाता है। हुए उसके जाते ही अहान निधि को लेकर सीधा कमरे में चला जाता है। निधि अहान के गुस्से से डर चुकी थी, कमरे में आते ही वो सो गई। अहान ने उसे देखा पर कुछ बोला नहीं। वो अपना लैपटॉप लेकर बैठ गया था। आदित्य को चेन्नई जाना था, इसलिए उसने परी से बातें करने का सोचा था, इसलिए वो उसे लेकर अपने कमरे में चला गया था। परी बेड पर बैठकर आदित्य को देख रही थी। आदित्य ने घेरी सांस ली और बोला, मुझे चेन्नई जाना है, बहुत जरूरी काम है और मेरा जाना जरूरी है, क्या तुम मेरी साथ चलोगी या फिर? परी ने उसे देखा और बोली, नहीं आप जाए, मैं यहाँ सबके साथ ही रहूंगी। आदित्य को लगा नहीं था परी ऐसा कुछ बोलेगी, वो उसे अपने साथ ले जाना चाहता था पर परी ने उसे मुंह पर सीधा नहीं बोल दिया। आदित्य ने उसे देखते हुए कहा, क्या तुम सच में मेरे साथ आना नहीं चाहती? परी ने अपनी गर्दन हिलाकर सीधा मना कर दिया। आदित्य छोटा सा मुंह करके उसे देखने लगा। उसने परी को देखा और उसके माथे को चूम लिया और बोला, अपना ख्याल रखना, मैं जल्द वापस आ जाऊंगा। परी ने अपना सर हिलाया और बेड से टिक कर बैठ गई।
आदित्य ने बेड के साइड ड्रॉवर से एक बॉक्स निकाला और परी को देते हुए बोला, ये तुम्हारे लिए। परी ने अपना सर उठाकर आदित्य को देखा और उस बॉक्स को लेकर उसे ओपन कर दिया। उसमें न्यू ब्रांड फोन था। परी ने शौक होकर आदित्य को देखा तो आदित्य बोला, तुम्हारा फोन नहीं है ना, इसलिए तुम्हारे लिए लाया था। परी उसे देखकर स्माइल करते हुए बोली, थैंक्स। आदित्य अपना सर हिलाया और वहां से जाने लगा। उसने पलटकर परी को देखा, फिर कुछ सोचकर वहां से चला गया। दूसरी तरफ अंश ईशा को लेकर उसके घर छोड़ने गया था। ईशा गाड़ी में बैठकर कुछ सोच रही थी। उसे ऐसे देख अंश गाड़ी में सॉन्ग लगाकर उसे देखने लगा। इश्क की धुनी रोज जलाए, उठता धुआं तो कैसे छुपाएं, हो अनखियां करे जी हजूरी, मांगे है तेरी मंजूरी, तजरा सियाही दिन रंग जाए, तेरी कस्तूरी रैन जगाए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन, बस तेरा नाम दोहराए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन, तेरा नाम दोहराए। गाने की लाइन सुनकर ईशा अंश को देखने लगती है, जिसे देख अंश जल्दी से अपना चेहरा घुमाकर सामने देखने लगता है। उसकी हरकत देखना चाहते हुए भी ईशा के चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। अंश उसे तिरछी नजरों से देखते हुए गाने के साथ खुद भी गा रहा था। उसकी आवाज़ तो बहुत अच्छी थी, पर वो जानबूझकर बेकार गा रहा था। चाहे भी तो भूल ना पाए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन, तेरा नाम दोहराए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन, तेरा नाम दोहराए, जोगिया जोग लगा के, मकरा रोग लगा के, इश्क की धुनी रोज जलाए, उठता धुआं तो कैसे छुपाए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन, बस तेरा नाम दोहराए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन, बस तेरा नाम दोहराए, चाहे भी तो भूल ना पाए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन, बस तेरा नाम दोहराए। ईशा उसके हाथ पर मारते हुए बोली, जानबूझकर ऐसा कर रहे हो ना सर, इतनी अच्छी आवाज को बेकार कर रहे हैं। मन मस्त मगन मन मस्त मगन, तेरा नाम बस तेरा नाम दोहराए। और के धानी रीत की चादर, आया तेरे शहर में रांझा तेरा, दुनिया जमाना झूठा फसाना, जीने मरने का वादा साचा मेरा, हो शीश महल ना मुझको सुहाए, तुझ संग सुखी रोटी भाए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन, बस तेरा नाम दोहराए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन, बस तेरा नाम दोहराए, चाहे भी तो भूल ना पाए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन, बस तेरा नाम दोहराए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन, तेरा नाम दोहराए। ईशा की बात सुनकर अंश ने सामने देखते हुए कहा, मुझे नाम से बुलाओ, ये क्या सर सर लगा रखा है, मेरा कितना अच्छा नाम है। अंश क्यों सर बुलाकर मुझे बुड्ढा बना रही हो? ईशा उसे देखते हुए, आप बुढ़े ही हैं। ईशा के ऐसा कहने पर अंश की आंखें बड़ी हो जाती है और वो उसे घूर कर देखता है। उसे ऐसे देखने से ईशा जोर जोर से हंसते हुए बोली, मैं तो बस मजाक कर रही थी, तुम तो सीरियस हो गए। अंश बुरा सा मुंह बनाकर, हाँ हाँ, वेरी फनी, लेकिन बहुत बुरा जोक था। ईशा उसकी खिंचाई करते हुए बोली, लेकिन मैंने तो कोई जोक नहीं मारा।
अंश गाड़ी का ब्रेक लगाकर उसके पास जाकर बोला, मेरी खिंचाई कर रही हो बंदरिया। ईशा चीड़कर, बंदरिया किसे बोला बे? अंश उसे चिढ़ाते हुए बोला, तेरे को बोला रे बंदरिया। ईशा गुस्से से, गोरिया। ईशा की बात सुनकर अंश जोर जोर से हंसते हुए बोला, गोरिया नहीं उसे गोरिल्ला कहते हैं। ईशा उसके हाथों पर मुंह मारते हुए बोली, पता है मुझे, मैंने जानबूझकर बोला। अंश उसे चिढ़ाते हुए बोला, चल झूठी। ईशा बुरी तरीके से चिढ़ गई थी। उसने गाड़ी से उतरते हुए अंश को देख और उसके बालों को जोर से खींचकर बोली, टकला बंदर कहीं का। अंश उसकी हरकत देख जल्दी से गाड़ी से बाहर आ जाता है। उसे बाहर आता देख ईशा उसे चिढ़ाते हुए अपने घर में भाग जाती है। अंश अपने बालों को अपने हाथों से सेट करते हुए गाड़ी में बैठ जाता है और ईशा के घर को देखते हुए बोला, पागल बंदरिया। हुए नैनीताल। ओजस उस दिन से अपने घर नहीं गया था, इसलिए इस वक्त घर में निधि के दोनों चाचा चाची और ईशान मेनका ही थे। सब हॉल में बैठे हुए थे, सब लोग बहुत थे। निधि के बड़े चाचा साहिल शर्मा इस वक्त अपने हाथ में पकड़े पेपर को देख रहे थे, जिस पर निधि के साइन थे, लेकिन वो सिग्नेचर ना होकर अंगूठे के छाप थे। साहिल, मेरे बच्चों तुमने सच में आज बहुत अच्छा काम किया है। वो कहते हैं ना, सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। ईशान, पापा लेकिन मुझे बस एक चीज़ की चिंता हो रही है, अगर निधि नहीं मिली तो वो बुढ़ा शांत नहीं बैठेगा। साहिल, उसका भी बंदोबस्त कर देंगे, अब निधि के मरने के बाद उस बूढ़े का क्या ही होगा। मेनका उन दोनों की बात शांति से सुन रही थी। वो उन सबको देखते हुए बोली, हम सबको तो शांत कर देंगे, हमें जो चाहिए वो हासिल भी होगा, लेकिन अगर निधि को कुछ हुआ तो क्या हम बच पाएंगे? ईशान उसकी बात सुनकर बोला, क्या पागलों जैसी बातें कर रही हो मेनका? साहिल गुस्से से, नहीं तो क्या, हमें किसी का क्यों डर होगा, और वैसे भी उन दोनों का इस दुनिया में कोई नहीं है, तो उसे ढूंढने कौन जाएगा? तुम्हारा दिमाग ठीक है ना? मेनका की माँ अंकिता जी बोली, मेनू बेटा तुम ये ऐसी बातें क्यों कर रही हो? मेनका चीड़ कर बोली, mom don't call me Menu, मेरा नाम मेनका है, तो मुझे यही बोलिए। दर्पण शर्मा, ये सब छोड़ो और तुम मेनका ये बताओ तुमने अभी ऐसा क्यों कहा कि हमें वो नहीं छोड़ेगा? क्या तुम ओजस की बात कर रही हो? मेनका कुछ बोलती उससे पहले ही सबके कानों में एक आवाज आती है, ओजस का पता नहीं लेकिन the great business take on Ahaan Malhotra, वो हमें नहीं छोड़ेगा। च फिफ्टी एट अहान का अंश को मिर्ची खिलाना। सबने आवाज की दिशा में देखा जहां कविता जी खड़ी थी। उसका चेहरा गुस्से के कारण जल रहा था। ऐसा लग रहा था आज वो अपने गुस्से से ही सबको मार ही दे। कविता को वहां देख स्व खुश हो गए। उन्हें लगा शायद कोई खुशखबरी लेकर आई हो, लेकिन उसका चेहरा देख मेनका का चेहरा डर के कारण पीला पड़ गया था। कविता जी दंदनाते हुए बंगले के अंदर आ जाती है और सीधा सोफे पर बैठ जाती है।
उसे ऐसे देख सब उसे देखने लगते हैं। कविता जी गुस्से से, आज मैं उस मल्होत्रा मेंशन गई थी। उसकी बात सुनकर सब अपनी आंखें बड़ी बड़ी करके उसे देखने लगते हैं। ईशान शौक होकर, क्या आप इस अहान मल्होत्रा की बात कर रहे हो, मतलब वो ब्लैक किंग कोबरा? कविता जी गुस्से से गुर्राते हुए बोली, हाँ वही अहान मल्होत्रा, आज उसने मुझे अपने घर से धक्के मारकर बाहर निकाला है कि मैं उसे छोड़ूंगी नहीं, उसे क्या लगा वो मुझे ऐसे बाहर निकलेगा, खुद को समझता क्या है वो, मार दूंगी मैं उसे। उसकी बात सुनकर मेनका जल्दी से बोली, क्या हलवा है क्या? मुझे तो यही डर लग रहा है, अगर उसका निधि के साथ कुछ संबंध हुआ तो वो हमें छोड़ेगा नहीं। उसकी बात सुनकर कविता कुछ बोलने ही वाली थी कि वो कुछ सोचकर रुक गई और खुद से बोली, नहीं कविता, तुम यहाँ कुछ मत बोलो वरना ये लोग तेरी मदद नहीं करेंगे, इससे अच्छा तुम शांत ही रही, वही तुम्हारे लिए ठीक होगा। बात का बाद में देखेंगे, अभी तो बहुत कुछ होना बाकी है, इतने जल्दी सब हाथ से जाने नहीं दे सकती। कविता सबको देखकर बोली, अब आगे क्या करना है? साहिल, कुछ नहीं, अब बस उस बुढ़े का खेल खत्म करना है और कुछ नहीं, और अब ये सारी प्रॉपर्टी हमारी हो गई है, इसलिए अब हमें कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। मल्होत्रा मेंशन। दो दिन हो गए थे, निधि अब बिल्कुल ठीक हो गई थी और आदित्य भी घर आ गया था। उनकी शादी की तारीख अगले हफ्ते की निकाली थी। सब घर में खुश थे, सब कुछ अच्छा था, लेकिन अहान अभी भी गुस्से में था। उसने बहुत बड़ा प्लान बना रखा था। उसने आरोही के साथ साथ कौन कौन था इसके बारे में भी जानकारी निकाली हुई थी। इस वक्त अहान अपने कमरे में बैठकर अपना काम कर रहा था, तभी निधि अपने फोन पर ईशा से बात करते हुए कमरे में आई। हाँ मेरी जान, मुझे सब पता है, तुम टेंशन मत लो, हम कल मिलेंगे और किसी को पता भी नहीं चलेगा। तुम एक काम करो, कॉलेज के बाद हम वो कॉलेज के पास कैफे है ना, तुम वहाँ आ जाओ। दूसरी तरफ से ईशा, देख निधि, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं चाहती हूँ हम कुछ स्पेशल करें। मैंने रोहन और राहुल को बता दिया है और सोनिया को भी पता है, बस तुम कल आ जाना। निधि बेड पर पसरते हुए बोली, यस मेरी जान, इतने दिन हो गए तुमसे मिले हुए, कल पक्का आ जाऊंगी। मैं तो कह रही थी हम कल मसूरी चलते हैं, मस्त बारिश का मौसम है, हम तुम साथ बड़ा मजा आएगा। ईशा, तुम्हारा वो अगडू हस्बैंड हमें इस इस कर मार देगा। निधि एक नज़र अहान को देखकर, जो लैपटॉप पर काम कर रहा था, पर उसके कान निधि के बातों में लगे हुए थे, लेकिन जता ऐसा रहा था जैसे वो उनकी बात सुन ही ना रहा हो। निधि, उनसे कौन डरता है, चल कल मिलते हैं, अब मुझे बड़ी नींद आ रही है। ईशा, ok good night. Nidhi, good night. Nidhi अपना फोन चार्जिंग पर लगा देती है और तकिए को अपने बाहों में लेकर सो जाती है। अहान जब उसे सोते हुए देखता है, वो अपनी जगह से उठकर धीरे से निधि के पास लेटकर उसके दोनों पैरों को अपने पैरों से जकड़ लेता है और उसके कमर को कसकर पकड़ के अपने पास खींचते हुए बोला, डार्लिंग, अभी तुमने क्या कहा, मुझसे डर नहीं लगता तुम्हें? अहान के ऐसे अचानक पास आने से निधि के दिल की धड़कनें बहुत तेजी से धड़कने लगती है।
वो अपनी आंखें कसकर बंद कर लेती है, जैसे वो घेरी नींद में सो रही हो। अहान जब देखता निधि कोई रिएक्ट नहीं कर रही, वो उसके चेहरे पर धीरे धीरे फूंक मारता है, जिससे निधि की बॉडी एकदम से कांप जाती है। अहान उसके चेहरे पर हल्के हल्के किस करने लगता है, जिससे निधि अपने कंट्रोल से बाहर जा रही थी। अहान उसके टी शर्ट के अंदर अपना डालकर उसकी कमर को सहलाने लगता है, जिससे निधि उसका हाथ पकड़कर अपनी आंखें खोलकर उसे देखती है और बोलती है, ये ये आप क्या कर रहे हैं? छोड़िए, मुझे नींद आ रही है। अहान उसके आंखों में देखते हुए बोला, कल तुम मेरे साथ ही कॉलेज जाओगी और मेरे साथ ही घर वापस आ जाओगी। निधि उसे कुछ नहीं बोलती, वो चुपचाप उसके बाहों में कैद हो गई थी। अहान उसे देखकर डेविल स्माइल लिए बोला, देखना कल तुम्हें उठने ही नहीं दूंगा। निधि कुछ समझ पाती इससे पहले ही अहान उसके ऊपर आ गया था और उसके होठों पर अपने होठ रख उसे किस कर रहा था। थोड़ी देर बाद दोनों के कपड़े फर्श पर पड़े हुए थे और निधि अहान का शिकार हो चुकी थी। अगली सुबह निधि बेड पर बैठकर अहान को घूरे जा रही थी जो रेडी होकर बैठा हुआ था। उसे ऐसे देख निधि जोर जोर से रोने लगती है। अहान उसे ऐसे देखकर बोला, बस और कितना नाटक करोगी छोटी चिड़िया, जाओ जाकर नहा लो, बाथटब में गर्म पानी भर कर रखा है। निधि गुस्से से अहान को देखकर बोली, बुरे मनुष्य, आपने ये मेरे साथ क्या कर दिया? आपको शर्म नहीं आई एक अच्छी लड़की के साथ इतना बुरा बर्ताव करते हुए? हाय राम, मैं तो लूट गई, इतनी के उठने के लायक ही नहीं बची। वहाँ मेरी जान मेरा इंतजार कर रही होगी, क्या मुंह दिखाऊंगी मैं उसे? उद्धरण चिन्ह। अहान ने उसे घूर कर देखा और गुस्से से बोला, तुम अब उठ रही हो या मैं तुम्हें ले जाकर पानी में फेंक दूं? उसकी बात सुनकर निधि अपनी जगह से उठ गई और अहान को कोसते हुए बाथरूम में जाने लगी। पता नहीं माँ ने इनके टाइम ऐसी कौन सी मिर्ची खाई थी जो ये आमद जब देखो तब अपनी मुंह से आग ही उगलता है। ये नहीं कर अपनी छोटी सी नन्ही सी बीवी से प्यार करे। क्षण उसकी बात सुनकर अपने कदम उसके तरफ बढ़ाते हुए बोला, लगता है कल का नशा उतरा नहीं तुम्हारा। आओ तो तुम्हें बहुत प्यार देता हूँ, म्याऊं। देखो तो कितने नाखून मारे हैं मुझे। निधि उसे देखकर हंसते हुए बोली, आपने जो मेरे साथ किया है ना उससे तो कम ही है, मेरा मन करता ना तो मैं आपके पीठ पर ही किया। अहान निधि की तरफ जाते हुए डेविल स्माइल लिए बोला, तो क्या डार्लिंग। निधि अहान को धक्का देकर बाथरूम में भाग जाती है। अहान उसे एक नज़र देखकर कमरे से बाहर निकलकर नीचे डाइनिंग हॉल में चला जाता है। नीचे हॉल में सब लोग डाइनिंग टेबल पर बैठे हुए थे। तभी वहां अंश आ जाता है। उसे देख दादाजी मुस्कुरा कर बोले, क्यों अंश, आजकल तुम अहान के साथ बहुत कम नजर आ रहे हो, कहाँ बिजी हो गए? कहीं अपनी कंपनी को संभालने का निर्णय तो नहीं ले लिया? दादाजी की बात सुनकर अंश बड़े आराम से उन्हें बोला, कहा दादाजी अभी तो हम छोटे बच्चे हैं, अब तो मजे करने के दिन हैं। कहा ये काम के पीछे भागना मैंने सोचा है जब तक शादी नहीं हो जाती हम तो कंपनी में कदम नहीं रखने वाले।
उसे बात करता देख अहान उसे गुस्से से देखता है और अपनी सख्त आवाज में बोला, लगता है तुम सबको फिर से मेरे नियम याद दिलाने होंगे। अहान की बात सुनकर दादाजी जी अहान को छड़ी दिखाते हुए बोले, हाँ हम तो जवानी में आ गए हैं और तू बूढ़ा हो गया है। अब सब साथ में बैठेंगे तो बातें तो होंगी ही ना, हम तुम्हारी तरह थोड़ी गूंगे हैं। दादाजी की बात सुनकर अहान अपनी आंखें बड़ी करके दादाजी को देखता है और बोलता है, दादू आप भी। दादाजी नहीं तो क्या, देख आदि ने तुम्हारे बाद शादी की फिर भी पहले बाजी मार ली और तुम कुछ काम के नहीं निकले। अहान दादाजी की बात सुनकर उन्हें घूर देखता है, जिसे देख दादाजी सकपका जाते हैं और चुपचाप अपना नाश्ता करने लगते हैं। तभी निधि वहां आती है। निधि को देख सबकी आंखें बड़ी हो जाती है। अहान तो बस अपनी आंखें थोड़ी करके उसे देख रहा था। निधि ने मिनी फ्रॉक पहना था जो उसके घुटनों के थोड़ा ऊपर तक था, जो ब्लैक कलर का था। उसने अपने लंबे बालों को आगे से छोटे छोटे क्लिप लगाए थे और बालों को खुला छोड़ दिया था। उसके गले में अहान का पहनाया हुआ मंगलसूत्र था। एक हाथ में वॉच, कान में छोटे टॉप्स, होठों पर लाइट पिंक लिपस्टिक। निधि किसी क्यूट सी डॉल लग रही थी। अंश ने अहान को देखा जो मुंह खोलकर निधि को देख रहा था। अंश ने उसकी खिंचाई करते हुए निधि को आवाज लगाई, भाभी आप तो आप तीन बिल्कुल किसी गुड़िया जैसी लग रही है, चलिए आज हम डिनर पर चलते हैं, सिर्फ आप और मैं। अंश की बात सुनकर सब अहान को देखने लगे। अहान ने अंश के मुंह में वहां पर रखी हरी मिर्च डाल दी और गुस्से में बोला, अपना दिमाग थोड़ा कम चलाया करो, वो मेरी है समझा तू। अहान के हरकत से सब शौक हो गए थे। अंश की हालत बहुत खराब हो गई थी। उसने जल्दी से टेबल पर रखा पानी उठाकर पी गया। जब वो थोड़ा रिलैक्स हुआ उसने देखा निधि उसके पास खड़ी थी और उसके हाथ में छोटा बाउल था जिसमें शक्कर थी। उसे ऐसे देख अंश जल्दी से उस शक्कर को खा लेता है और निधि को देखते हुए बोलता है, भाभी आप सच के बहुत प्यारी है, आप ना गलत जगह पहुंच गई, आपको तो मेरे साथ होना चाहिए था। कुलदीप जी ने अपना सर पर हाथ मार दिया और अपना सर नागवारगी से हिलाते हुए बोले, ये लड़का कभी सुधरेगा नहीं, अभी तो इतनी सारी मिर्च इसके मुंह में गई है लेकिन ये लगता है खुद को सूजा कर ही मानेगा। अंश की बात सुनकर निधि शर्मा जाती है और अंश के पास बैठकर उसे प्यार से देखते हुए बोली, आप ना सच कहते हैं, पता नहीं इन दोनों दादाजी को मुझे इस अड्डू के साथ बांध दिया। ये भी नहीं सोच में नाजुक सी कली, कहा इस अड्डू डेविल के साथ अच्छी लगूंगी। हम एक काम करते हैं, डाइवोर्स ले लेते हैं, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नहीं। निधि की बात सुनकर सब फिर से अहान को देखने लगते हैं। इस बार अंश बिना कुछ सोचे समझे सीधा मेंशन के बाहर भाग जाता है, जिसे देख निधि जोर जोर से हंसने लगती है। दूसरी तरफ रोनित आज ऑफिस लेट आ गया था। वो बहुत बिजी था क्योंकि आज अहान नहीं आने वाला था और उसे सारे प्रोजेक्ट को हैंडल करना था। इसी गड़बड़ी में रोनित यहाँ से वहाँ भाग रहा था। आज बहुत कुछ लोग इंटरव्यू के लिए आए हुए थे जिन्हें रोनित देख रहा था। वो साइड के खड़ा रहकर किसी से बात कर रहा था।
तभी उसके कान में किसी प्यारी सी लड़की की आवाज़ आती है, excuse me mister watchman uncle. च फिफ्टी नाइन ये आंटी किसे बोला वे? आज बहुत कुछ लोग इंटरव्यू के लिए आए हुए थे, जिन्हें रोनित देख रहा था। वो साइड के खड़ा रहकर किसी से बात कर रहा था। तभी उसके कान में किसी प्यारी सी लड़की की आवाज़ आती है, excuse me mister watchman uncle. Ronit अपने ही धुन में था और उसका ध्यान बिल्कुल भी उस तरफ नहीं था जिस तरफ से आवाज़ आ रही थी। उस लड़की ने देखा रोनित उसे इग्नोर कर रहा है, ये देख वो गुस्से में उसके पास जाती है और उसकी बाह पकड़कर गुस्से में बोलती है, वॉचमैन अंकल, कब से आवाज़ से रही हूँ मिस्टर। आगे के शब्द उस लड़की के मुंह में ही रह जाते हैं जब वो रोनित को देखती है, जो गुस्से के मिले जुले भाव लिए उसे ही देख रहा था। वो लड़की प्यार से उसे ही देख रही थी, जिसे देख रोनित गुस्से से उसका हाथ जोर से झटक देता है और बोलता है, ये क्या बदतमीजी है। वो लड़की अब भी रोनित को अपनी प्यार भरी नजरों से देख रही थी। ये देख रोनित उसे गुस्से से एक लुक देकर वहां से जाने लगता है। उसे जाता देख वो लड़की अपनी होश में आती है और उसके पीछे जाते हुए बोलती है, अरे अंकल सुनो तो। अब तो रोनित को और गुस्सा आ जाता है और वो उस लड़की को अपनी खा जाने वाली नजरों से देखते हुए बोला, तुम्हें मैं किस एंगल से अंकल नजर आ रहा हूँ? वो लड़की अब भी रोनित को अपनी प्यार भरी नजरों से देखते हुए शर्माते हुए बोली, वो तुम ना मुझसे बड़े हो ना इसलिए। रोनित अपने आप को देखते हुए, ये क्या लॉजिक हुआ भला? वो लड़की रोनित को प्यार से देखते हुए बोली, ये मेरा लॉजिक हुआ हैंडसम अंकल। आह, आज तो मैं पागल हो जाऊंगा, सब मेरे दिमाग की दही करने में लगे हुए हैं। रोनित गुस्से से अपना सर पकड़कर वहां से जाते हुए बोला। उसकी बात सुनकर उसके पीछे जा रही वो लड़की बोली, सुनो ना अंकल, मुझे बताओ ना इंटरव्यू कहाँ है? उसकी बात सुनकर रोनित ने गुस्से से देखा और अपने चेहरे पर नकली हंसी चिपकाते हुए बोला, उस साइड आंटी। रोनित की बात सुनकर उस लड़की की आंखें बड़ी हो जाती है और वो रोनित की शर्ट को एक हाथ से मुट्ठी में भरकर उसे अपनी तरफ खींचते हुए बोलती है, ये आंटी किसे बोला बे? उस लड़की के ऐसा करने पर सब उसे ही देखने लगते हैं, जिसे देख रोनित गुस्से से उसका हाथ छुड़ाते हुए अपनी दांत पीसकर बोला, तुझे आंटी बोला मैं, अगर मैं अंकल तो तू मोटी काली भद्दी सी आंटी। वो लड़की रोनित के ऐसे बोलने पर उसे और कसकर पकड़ लेती है और प्यार से बोलती है, अंकल मुझे आंटी नहीं जान बोलो जान। आह, ये दिल तुम पर फिसल रहा है, कोई तो इसे रोक लो। उस लड़की की बात सुनकर रोनित की आंखें एकदम से बड़ी हो जाती है और वो अपनी रोनी सूरत बनाकर उस लड़की से अपना पीछा छुड़ाकर वहां से भाग जाता है। उसके भागते ही वो लड़की अपने सीने पर हाथ रखते हुए बोलती है, हाय कितना स्वीट था ये, मैं तो वारी जावा इस पर। वो अपने धुन में जिस तरफ रोनित गया था वही देख रही थी। तभी उसके पीछे से कोई उसके सर पर टपली मारता है, जिसे देखकर वो लड़की अपने होश में आते हुए बोली, क्या यार विशु, सर पर मत मार, कितनी बार कहा है वहाँ दिमाग होता है। ये कहते हुए उस लड़की की आंखें नम हो जाती है। उसे ऐसे देख विशु उसे गले लगाते हुए बोली, बस कर ना पलक, अब हम यहाँ आ गए हैं ना, हम दी को और दादू को ढूंढ लेंगे। पलक उसकी बात सुनकर फीकी सी हंसी हंसते हुए बोली, भाई भी तो इतने साल से वही कर रहे हैं ना, वो खास उन्हें ढूंढने के लिए ही पुलिस बने, लेकिन अभी तक उन्हें भी तो उनका पता नहीं चला। विशु उसे शांत कराते हुए इंटरव्यू जहां हो रहा था वहां लेकर जाती है। पलक शर्मा दर्पण शर्मा की बेटी और ओजस की छोटी बहन। थोड़ी देर बाद उनका इंटरव्यू हो जाता है और वो दोनों भी सिलेक्ट हो जाती है। वो दोनों भी इंटर्नशिप कर रहे थे। दूसरी तरफ बी नाश्ता करने के बाद अहान निधि को लेकर कार में बैठ जाता है। निधि दिखा तो नहीं रही थी पर वो अंदर ही अंदर डरी हुई थी, क्योंकि जब से अंश वहां से भाग गया था अहान ने अपने मुंह से एक शब्द नहीं निकाला था। जैसे ही दोनों गाड़ी में बैठे अहान ने गाड़ी ऑटो मोड में डाल दी और निधि को खींचकर अपने गोद में बैठा दिया। निधि ने अपनी आंखें बड़ी करके उसे देखा और बोली, ये आप क्या कर रहे हैं, छोड़िए मुझे। अहान ने उसे कसकर पकड़ लिया और गुस्से में बोला, क्या कह रही थी तुम? डाइवोर्स हम। अहान की बात सुनकर निधि उससे दूर धकेलते हुए बोली, मैं मैं बस मजाक कर रही थी और कुछ नहीं। अहान ने उसके गर्दन को कसकर पकड़ लिया और उसके गर्दन पर जोर से काट लिया और उसे उसकी जगह पर बैठा दिया। निधि बस उसे देखती रह गई। उसे समझ ही नहीं आया उसके साथ अभी क्या हुआ। वो अपने गर्दन को सहलाते हुए खिड़की के बाहर देखने लगी। वही अहान ने उसे तिरछी नजरों से देखा और डेविल मुस्कान लिए खुद से बोला, अब तुम्हारे मुंह से मैं आई लव you सुन कर ही दम लूंगा, स्वीटी पाई। अब देखना इस डेविल का कमाल। अहान सोचते हुए अपने फोन में देखने लगा। कुछ देर बाद वो लोग कॉलेज पहुंच गए। आज निधि बहुत दिनों बाद कॉलेज आई थी। सब फ्रेंड्स उसे मिलकर उसका हालचाल पूछ रहे थे। अहान वंश को देख रहा था जो उससे बचकर भाग रहा था, जिसे देख अहान ने उसकी गर्दन को पकड़ लिया और उसे लेकर क्लासरूम में चला गया। उसके पीछे पीछे बाकी सब भी चले जाते हैं। सब क्लासरूम में बैठे हुए थे, तभी क्लास में मेनका आई। उसकी नज़र सीधा सामने गई। निधि को अपने सामने देख मेनका की आंखें एकदम से बड़ी हो गई। उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था। अहान ने जब देखा मेनका निधि को देख रही है, उसने अंश को इशारा किया। उसका इशारा देख अंश ने अपनी गर्दन हाँ में हिला दी और क्लासरूम से बाहर चला गया। मेनका अपने माथे पर आया पसीना साफ करते हुए खुद से बोली, ये निधि, ये जिंदा कैसे बच गई? ये कैसे हो सकता है? नहीं नहीं, अगर ये जिंदा रह गई तो आफत आ जाएगी। मुझे जल्द ही भाई को बताना होगा, नहीं तो हमें कोई नहीं बचा पाएगा। मेनका जल्दी से अपनी जगह से उठ जाती है, लेकिन तभी क्लासरूम में प्रोफेसर आ जाते हैं।
जिस कारण मेनका को क्लास में बैठना पड़ जाता है। थोड़ी देर बाद अंश भी क्लास में आ जाता है। मल्होत्रा मेंशन। आदित्य ऑफिस जाने की तैयारी कर रहा था और परी बेड पर बैठी हुई थी। वो बहुत ज़्यादा बोर हो रही थी, ना उसे कोई काम करने दे रहा था और नहीं यहाँ कोई उसके जान पहचान का था। निधि भी कॉलेज गई हुई थी। आदित्य ने उसे ऐसे देखा और कुछ सोचते हुए बोला, क्या सोच रही हो तुम परी? परी आदित्य के ऐसे पूछने पर थोड़ी देर चुप हो रही, फिर कुछ सोचते हुए बोली, मैं सोच रही थी कहीं पर जॉब कर लूं, घर पर बहुत बोर हो रही हूँ। आदित्य उसे देखकर बोला, लेकिन तुम इस हालत में कैसे जॉब करोगी, तुम्हें आराम की जरूरत है। उसकी बात सुनकर परी मायूस हो जाती है और खुद से बोलती है, क्या लाइफ हो गई है मेरी, न कि उस दिन उस रूम में जाती और ना मेरे साथ ये सब होता। आदित्य उसके हाथ पर हाथ रखते हुए बोला, मुझे पता है तुम क्या सोच रही हो, पर मैं सच कह रहा हूँ परी, मुझे हमारे रिश्ते को एक चांस देना है। अब सवाल सिर्फ हम दोनों का नहीं है, हमारे बच्चे का भी। मैं चाहता हूँ तुम भी इस बारे सोच कर देखो। परी उसके चेहरे को देखते हुए बोली, आपको ये सब कितना आसान लग रहा है ना, लेकिन मैं इतने जल्दी इन सब से बाहर नहीं आने वाली। आपने मेरे साथ बहुत बुरा किया, ऊपर से मुझसे बात भी नहीं करते, मुझे कितना बुरा लगता है। शादी की है आपने मेरे साथ, फिर भी रहते ऐसे हैं जैसे मैं कोई पराई लड़की हूँ। ये कहते हुए परी सुबकने लगी थी। उसे रोता देख आदित्य अपने माथे पर हाथ मार लेता है और उसे शांत कराते हुए बोलता है, चुप हो जा मेरी माँ, तुम बात बात रोटी क्यों हो? जब देखो तब तुम्हारी आंखों के नल चालू ही रहते हैं, ऐसे में इंसान तुमसे बात भी क्या करे। आदित्य की बात सुनकर परी और जोर से रोने लगती है और रोते हुए बोली, देखा आप गुस्सा कर रहे हैं, मुझे रोना आ रहा है, फिर भी आप गुस्सा कर रहे हैं, आप बहुत बुरे हैं, आप मुझसे बात मत करिए, मैं आपसे गुस्सा हूँ। परी की बात सुनकर आदित्य को समझ ही नहीं आ रहा था वो उसे कैसे हैंडल करे, क्योंकि आज तक तो उसने मलिश्का को सिर्फ पैसों से ही खुश किया था। प्यार, गुस्सा, नाराजगी, इन सब का जैसे उसका कोई लेना देना ही नहीं था। उसने कभी भी मलिश्का को प्यार से समझाया नहीं था। आदित्य ने अपने माथे को अंगूठे से सहलाया और परी को अपने गोद में बैठाते हुए उसके गाल को सहलाते हुए बोला, चुप हो जा मेरी जान, देखो तुम चुप हो जाओ, हम कहीं बाहर चलते हैं शॉपिंग करने। परी उसकी बात सुनकर उसके गोद से उठते हुए बोली, मुझे नहीं करनी शॉपिंग, मुझे कुछ नहीं चाहिए। आदित्य अपना सर घुजाते हुए बोला, तो फिर क्या करे, तुम ही बता दो यार, पर प्लीज ये तुम्हारा भोंगा पहले बंद करो। आदित्य के ऐसा कहते ही परी और जोर से रोने लगी। उसके रोने की आवाज़ सुनकर आदित्य अपना सर पीट लेता है और वो गुस्से से परी को अपनी गोद से उठाकर नीचे बेड पर बैठा देता है और उसके आगे हाथ जोड़कर बोलता है, मेरी माँ चुप हो जा, वरना आज पूरी दुनिया तुम्हारी आवाज़ सुनकर इस कमरे में हमला बोल देगी।
आदित्य की बात सुनकर परी मासूम सी शक्ल बनाकर उसे देखता है और अपनी आंखों साफ करते हुए बोली, मंदिर जाना है। आदित्य उसे देखकर, बस इतनी सी बात के लिए तुम इतना रोई। परी अपनी जगह पर खड़ी होकर, ले जा रहे हैं ना? आदित्य खींचते हुए बोला, और कोई ऑप्शन है मेरे पास? उसकी बात सुनकर परी अपनी गर्दन ना में हिला देती है, जिसे देख आदित्य अपना सर हिलाकर उसे देखता है और बोलता है, तो फिर चले मैडम। परी खुशी से हाँ में गर्दन हिला देती है। उसे देख आदित्य अपने मन में, हे भगवान, किस नमूने को भेज दिया आपने मेरी जिंदगी में। कॉलेज की रिसेस के बाद निधि ईशा और बाकी सबके साथ कैफे चली जाती है। अहान और अंश वहां से ऑफिस चले जाते हैं। अहान को पता था वो सब लोग कैफे क्यों गए हैं, इसलिए उसने अपने आदमियों को निधि का ध्यान रखने का कहकर ऑफिस चला गया था। सब कैफे में बैठकर आकांक्षा के बर्थडे की प्लानिंग कर रहे थे और साथ में कॉफी भी पी रहे थे। ईशा, मैं तो कहती हूँ इस बार ना हम कहीं और चलते हैं, क्लब में नहीं, क्या बोलते हो सब लोग? उसकी बात सुनकर सोनिया बोली, यस मैं भी यही कहने वाली थी, लेकिन जय कहा। सब सोच हो रहे थे कि उनके पास एक लड़की आकर खड़ी हो गई। उसे देखकर सब अपनी जगह से खड़े हो गए। डियर, उस लड़के के बारे में दो एपिसोड बाद में बता दूंगी, मैंने उसे इग्नोर नहीं किया है, मुझे पता है उसके बारे में, आपको सबके बारे में क्लियर करूंगी। और मुझे पता है चैप्टर लेट अपलोड करती हूँ, लेकिन दो दिन उसके बाद दो चैप्टर देने की कोशिश करूंगी। बस कुछ प्रॉब्लम के कारण ये सब हो रहा है। च सिक्सटी डरपोक डार्लिंग। सबने सर उठाकर देखा तो वहां मेनका खड़ी थी। मेनका को देखकर सब अपनी जगह पर खड़े हो गए। मेनका ने सबको देखा तो ईशा ने निधि का हाथ कसकर पकड़ लिया और उसे वहां से ले जाने लगी। उसे ले जाते हुए देख मेनका अपना गुस्सा दबाते हुए बोली, दी आप इतने दिन कॉलेज नहीं आ रही थी, सब ठीक है ना? और दादू वो कैसे है? मेनका की बात सुनकर निधि ने शौक होकर उसे देखा और बोली, तुम कौन हो? मैं तुम्हें नहीं पहचानती और आगे से मेरा रास्ता मत काटना, क्योंकि लोग कहते हैं काली बिल्ली जब रास्ता काटती है तब अपशगुन होता है। उद्धरण चिन्ह। निधि के मुंह से काली बिल्ली सुनकर रोहन जोर से ठहाका लगाकर हंसने लगा। उसे ऐसे हंसते देख सब उसे देखने लगे, जिसे देख रोहन एकदम से झेप गया। निधि ने मेनका को इग्नोर किया और ईशा के साथ जाने लगी, लेकिन मेनका उसके ऐसे बेइज्जती करने पर गुस्से से भर गई और निधि के पीठ को घूरते हुए बोली, बहुत उड़ रही हो निधि शर्मा, लगता है पापा ने जो इनकी हालत की वो भूल गई है, लेकिन कोई बात नहीं, कब तक जिंदा रहोगी तुम, हर बार तुम्हें कोई नहीं बचाने वाला। मेनका गुस्से से वहां से चली गई। वही ईशा निधि को देखकर बोली, तुम ठीक हो ना? निधि एकदम चील मूड में आकर बोली, मुझे क्या हुआ है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सब उसे देखने लगे। ये देख निधि ने घेरी सांस ली और बोली, सच में मैं ठीक हूँ। ईशा ने अपना सर हिलाया और सबके साथ कैफे से बाहर जाने लगी। तभी उसके फोन पर नोटिफिकेशन आया, हिल बंदरिया क्या कर रही हो? मैसेज पढ़कर ईशा के चेहरे पर हल्की मुस्कान आ गई और उसने रिप्लाई दिया, आपसे मतलब गोरिल्ला।
अंश, मुझे कोई मतलब नहीं गोरिल्ला के बच्चे की मम्मी। अंश का मैसेज पढ़कर ईशा की आंखें एकदम से बड़ी हो गई। उसके कान शर्म के कारण लाल हो गए। उसने वापस कोई रिप्लाई नहीं दिया और चुपचाप सबके साथ चलने लगी, लेकिन उसके चेहरे पर अभी तक हया की लाली वैसी ही थी। दूसरी तरफ आदित्य परी को लेकर मंदिर आ गया था। भगवान के दर्शन करने के बाद दोनों भी वही पेड़ के नीचे बैठे हुए थे। परी का हाथ उसके पेट पर था। आदित्य ने उसे देखा और उसके हाथ पर अपना हाथ रखकर बोला, क्या हुआ, तुम ठीक हो? परी ने अपना सर उठाकर उसे देखा और बोली, मैं ठीक हूँ, लेकिन बहुत बेचैनी हो रही है। आदित्य उसकी बात सुनकर बोला, तुम चलो हम घर चलते हैं, तुम आराम करो फिर तुम्हें अच्छा लगेगा। परी अपना सर हिलाकर बोली, हम चलिए। आदित्य परी को लेकर गाड़ी में बैठ जाता है। दोनों भी मल्होत्रा मेंशन जा रहे थे, लेकिन रास्ते में ट्रैफिक जाम के कारण आदित्य अपनी गाड़ी रोक देता है। तभी उसकी नज़र अपने पास खड़ी गाड़ी पर जाती है, जहां सार्थक था। उसे देख आदित्य का चेहरा गुस्से से लाल हो जाता है। वो जल्दी से अपना सर घुमाकर परी को देखता है। परी आराम से सीट से अपना सर टिका कर सो रही थी। उसे देख के आदित्य के चेहरे पर प्यारी सी मुस्कान आ जाती है और वो खुद से बोलता है, कितना प्यारा है तुम्हारा ये मासूम सा चेहरा, काश तुम मुझे पहले मिली होती तो शायद आज हम दोनों के बीच ये दूरियां ना होती। सार्थक भी आदित्य को देख चुका था। उसने आदित्य को देखा और खुद से बोला, वो लड़की मेरी है और उसे पाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, बस कुछ दिन और, फिर तुम्हारी सारी जन्मकुंडली मेरे पास होगी और तू जेल की ताजी हवा खाते हुए दिखाई देगा। दोनों भी अपने अपने सोच में डूबे हुए थे। जैसे ही ट्रैफिक हट गया दोनों भी अपने अपने रास्ते चले गए। कुछ वक्त बाद आदित्य मेंशन वापस आ जाता है। वो परी को गोद में उठाकर अपने कमरे में लेकर चला जाता है और वो खुद भी उसके पास बैठकर लैपटॉप पर काम करने लगता है। डैड बनने की खुशी उसे संभलते संभाल नहीं रही थी। वो परी के साथ अपने आने वाले बच्चे के हर एक पल को जीना चाहता था। वो एहसास उसके लिए काफ़ी नए थे और बहुत खुशी भरे थे। वो इन पलों को अपने यादों में बसना चाहता था। आदित्य ने धीरे से परी के पेट पर किस किया और बोला, जल्दी बाहर आ जाओ मेरे छोटे माफिया, तुम्हारे पापा तुम्हारा बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। वो अपने बच्चे से और भी बातें करना चाहता था, लेकिन परी बहुत चैन से सो रही थी। वो उसकी नींद खराब नहीं करना चाहता था, इसलिए वो धीरे से बेड से उठकर सोफे पर बैठ जाता है। कुछ एक घंटे बाद परी आराम से अपनी आंखें खोल देती है और जल्दी से बेड से खड़ी हो जाती है। उसे ऐसे देख आदित्य जल्दी से उसके पास जाते हुए बोला, क्या कर रही हो परी, धीरे तुम ऐसे इतने जल्दी कैसे उठ गई, थोड़ा आराम से उठ जाया करो। परी अपने सर पर हाथ रख कर बोली, वो सॉरी मैं तो भूल ही गई थी।
आदित्य ने अपना सर हिलाया और बोला, आगे से ध्यान रखना। परी ने अपना सर हिलाया और बोली, भूख लगी है। आदित्य ने हल्का सा हंस कर कहा, तुम फ्रेश हो जाओ, मैं शांति आंटी से कहता हूँ, तुम बताओ तुम्हें क्या चाहिए। परी कुछ सोचकर, मुझे दाल चावल खाना है। आदित्य ने अपना सर हिलाया और नीचे चला गया। Malhotra industry. Ahaan meeting room में से अभी बाहर आया था। उसने टाइम देखा तो शाम के छह बज रहे थे। उसने रोनित से बात करते हुए कहा, मिस्टर शुक्ला के साथ कल की मीटिंग फिक्स करो और कॉलेज में अपडेट दे देना, अपने सीधा एग्जाम के लिए ही जाऊंगा और कल कॉलेज से इंटर्नशिप के लिए बच्चे आने वाले हैं, उनका इंटरव्यू तुम लो। रोनित ने अपना सर हिलाते हुए कहा, जी बॉस, मैं सब देख लूंगा। अहान ने अपना सर हिलाया और ऑफिस से निकल गया। निधि घर आकर परी के पास चली गई थी। उसके आने के बाद आदित्य घर से बाहर चला गया था। अहान इस वक्त एक पुराने खंडहर के पास खड़ा था। उसके साथ आदित्य, सतीश और अंश थे। अंश अपने माथे को अंगूठे से गुजाते हुए बोला, मुझे नहीं लगता वो यहाँ कहीं पर भी छुपा होगा। अहान आगे जाते हुए बोला, वो यही होगा क्योंकि उसे अच्छे से पता है उसने जो हमारे साथ धोखा किया है उसके बाद इसको मौत ही आनी है। आदित्य ने भी अपना सर हिलाते हुए कहा, मुझे भी यही लगता है, चलो देखते हैं। वो चारों अपने गाइस के साथ उस खंडहर में जाते हैं जहां एक आदमी आराम से बेड पर पड़ा हुआ था। उसके ठीक पीछे एक लड़की अपने आप को ठीक कर रही थी, जिसे देख अंश ने अपने आंखों पर हाथ रखते हुए नौटंकी भरी आवाज में बोला, शीट, हमेशा गलत जगह पर एंट्री हो जाती है हमारी, बहुत नाइंसाफी है। हम जैसे छोटे बच्चों के दिमाग पर कितना असर पड़ता है इस बात का। आदित्य उसके सर पर मारते हुए बोला, नौटंकी बंद कर, शादी की उम्र हो गई है तुम्हारी और तुम हो के लगता गई अंकल बात करनी पड़ेगी। उन दोनों की बात सुनकर अहान गुस्से में दोनों को घूरते हुए बोला, तुम दोनों अब चुप रहने का क्या लोगो, ये हम कम करने आए हैं, अगर अब तुम शांत नहीं रहे ना तो याद रखना मेरे अंदर का डेविल जाग जाएगा। अहान की बात सुनकर अंश अपने मुंह पर एक उंगली रखते हुए बोला, सॉरी बॉस, गलती हो गई, हम छोटे मासूम बच्चों से गलती हो गई, चलो कम करते हैं। वो चारों गाइस के साथ अंदर चले जाते हैं। उन्हें देख वो आदमी डर से भागने लगता है। वो डरते हुए अहान को देखकर बोला, गलती हो गई बॉस, सच में गलती हो गई, मुझे नहीं पता था वो कौन है, नहीं तो कभी उनके बीच नहीं आता। उसे भागता देख अहान वहां रखे चेयर पर बैठ जाता है और उस आदमी को देखते हुए बोलता है, क्यों रे, अब तो तुम्हें बड़ा मजा आ रहा है ना, लेकिन अब और मजा आएगा, बोल कहाँ है वो। अहान उस आदमी की बात सुने बिना ही उसके सीने पर गोली मार देता है और सतीश को देखते हुए बोलता है, इसे अपनी सही जगह पर पहुंचा देना, और हाँ याद रहे इसके मारने से पहले मुझे उनके बारे में जानना है। सतीश अपना सर हिला देता है और वहां से चला जाता है। आदित्य उसे देखते हुए, यहाँ और कुछ नहीं है, हमें चलना चाहिए, रात बहुत हो रही है। अंश अलासियों की तरह अपने बॉडी को घुमाते हुए बोला, चलो आज क्लब चलते हैं।
थोड़ा मूड बन जाएगा। आदित्य वहां से जाते हुए बोला, नहीं मैं नहीं पीने वाला, परी को स्मेल पसंद नहीं आती, इसलिए मैं कोई रिस्क नहीं लेने वाला। अहान ने उसे देखते हुए कहा, आज नहीं, आज मुझे भी कुछ कम है मेरे स्वीटी पाई के साथ। ये कहते वक्त उसके चेहरे पर डेविल मुस्कान थी, जिसे देखकर अंश ने वहां से कल्टी मार ली। रात के ग्यारह बजे आदित्य और अहान रमेशन वापस आते हैं। आते ही दोनों भी अपने कमरे में चले जाते हैं। अहान जब अपने कमरे में आता है, वो देखता है निधि उसके पूरे बेड पर कब्जा करके सो रही थी। वो पीठ के बल अपने हाथ पैर फैलाए हुए स्तन से सो रही थी। उसके लंबे घने बाल तकिए पर बिखरे हुए थे। अहान उसे ऐसे देख देखता ही रहता है। कितनी प्यारी और मासूम लग रही थी निधि इस वक्त, बिल्कुल किसी नवजात बच्चे की तरह। अहान उसके पास जाकर खड़ा हो जाता है और उसके माथे को चूम कर बाथरूम में चला जाता है। थोड़ी देर बाद अहान फ्रेश होकर बॉक्सर पहनकर बाहर आता है और निधि को ठीक से सुलाकर खुद उसके पास लेट जाता है। को निधि को अपने बाहों में जकड़ कर उसे देखते हुए ना जाने कब सो जाता है, उसे भी पता नहीं चलता। अगली सुबह निधि आराम से अहान के बाहों में सो रही थी। अहान की कुछ वक्त पहले ही नींद खुल चुकी थी और वो निधि के गालों पर अपने अंगूठे को घुमाते हुए उसे परेशान कर रहा था। उसे निधि की ऐसे परेशान करने में बहुत मजा आ रहा था। अहान निधि को देखते हुए उसके थोड़े से बालों को पकड़कर उसके कान में डाल देता है, जिससे निधि डर से एक झटके में उठ जाती है। उसकी हरकत देख अहान उसके कान में धीरे से बोलता है, डरपोक डार्लिंग। अहान की बात का मतलब समझकर निधि उसकी शरारत देख गुस्से में बोलती है, डरपोक किसे कहा आपने? निधि का गुस्से से और डर से लाल हुआ चेहरा देखकर अहान अपने चेहरे पर डेविल स्माइल लिए उसे देखने लगता है, जिसे देख निधि एकदम से चीड़ कर उसे देखने लगती है और गुस्से में बोलती है, मैं मैं डरपोक नहीं हूँ समझे आप, मैं डरपोक नहीं हूँ, क्योंकि आपके जैसे एरोगेंट, अकडू, सडू, खडूस इंसान को झेलने की हिम्मत मेरे सिवा किसी के अंदर नहीं है, समझे आप। निधि की बात सुनकर अहान उसे शरारत से देखने लगता है और डेविल स्माइल लिए अपनी आंखों में शरारत हरी मुस्कान लिए बसे कमर को और जकड़ते हुए बोलता है, अच्छा ठीक है ना, आज मैं भी तुम्हारी हिम्मत देखना चाहता हूँ डार्लिंग। ये कहकर अहान निधि के ऊपर आ जाता है, जिसे देख निधि की आंखें बड़ी बड़ी हो जाती है। इकसठ अहान का रूड बिहेव और निधि के दिल का हाल। निधि अहान के इस हरकत से हड़बड़ा गई और उसे अपने ऊपर से उठाते हुए बोली, ये आप सुबह सुबह क्या कर रहे हैं, छोड़िए मुझे। अहान उसे देखकर डेविल स्माइल लिए बोला, चलो तुम्हारी हिम्मत देखना है मुझे, मैं भी तो देखूं तुम्हारी हिम्मत। निधि अहान को घूरते हुए बोली, आप पहले मुझे छोड़िए, मुझे आपसे बात नहीं करनी है। अहान उसे देखकर, क्यों नहीं करनी तुम्हें मुझसे बात स्वीटी पाई? निधि अपना बुरा सा मुंह बनाकर बोली, क्योंकि मैं आपसे नाराज हूँ। अहान उसके चेहरे पर अपनी उंगली घुमाते हुए उसे देखकर अपनी एक आईब्रो ऊपर चढ़ाकर बोला, और तुम मुझसे नाराज क्यों हो? निधि उसे अपने ऊपर से हटाते हुए बोली, कि हूँ नाराज ना मैं, आप मुझे टाइम ही नहीं देते, बस मुझे यहाँ लाकर रख दिया है। अहान उसके आंखें में देखते हुए प्यार से बोला, तो तुम क्या चाहती हो, मैं तुम्हें टाइम दूँ?
पर क्यों? अरे क्यों से क्या मतलब है आपका? आप मेरे हस्बैंड हैं, आपका फर्ज बनता है मुझसे बात करने का, मेरे साथ टाइम स्पेंड करने का, लेकिन आप तो बस मुझसे दूर भागते हैं। निधि ने बड़े ही मासूमियत से अहान को देखते हुए कहा। उसकी बात सुनकर अहान ने उसे डेविल स्माइल दी और बोला, ठीक है अब मैं तुमसे दूर नहीं भागता, आ जाओ मेरे पास। निधि अपनी आंखें छोटी करके उसे देखते हुए बोली, इतने पास तो है और कितने पास आ जाओ। अहान ने उसे डेविल मुस्कान लिए देखा और उसके आंखों में देखने लगा। उसकी इंटेंस आंखें देख निधि के बॉडी में एकदम से गुस्सबम आ गए। उसने अपनी नजरें इधर उधर घुमाते हुए हकला कर बोली, मैं मैं वो मुझे कॉलेज के लिए देर देर हो रही है। निधि की हालत देख अहान को बहुत मजा आ रहा था। उसने निधि को और परेशान करते हुए शरारत से कहा, चलो एक बच्चा करते हैं। निधि अपनी आंखें बड़ी बड़ी करके उसे देखने लगी और बोली, हलवा है क्या? निधि की बात सुनकर अहान की आंखें छोटी हो गई, जिसे देख निधि ने अपने मुंह पर हाथ रख दिया और खुद से बोली, बेवकूफ निधि, कहा तुम इस सदू के पीछे अपना दिमाग लगा रही हो, भाग जल्दी यहाँ से वरना आज तेरा मर्डर पक्का है। अहान ने उसके दोनों हाथों को पकड़ सर के ऊपर रख दिए और निधि के गर्दन के नीचे जोर से काटते हुए बोला, क्या कहा तुमने अभी निधि? निधि मासूम सा चेहरा बनाकर दर्द को सहन करते हुए बोली, मैंने कुछ भी तो नहीं, आपके कान बज रहे हैं। अहान उसके कान को अपने दांतों से चबाते हुए बोला, अच्छा मेरे जान बज रहे हैं, रुको तुम अभी तुम्हें बताता हूँ। ये कहकर अहान निधि के होठों पर अपने होठ रख देता है। अहान के ऐसा करते ही निधि की आंखें बड़ी हो जाती है। थोड़ी देर बाद अहान निधि के हाथ को छोड़ देता है और उसके पूरे शरीर पर अपने प्यार की छाप छोड़ने लगता है। अहान के छूने से निधि अपने आप में सिमट रही थी। थोड़ी देर बाद उसके कपड़े बैग के नीचे गिरे हुए थे और वो अहान के हर एक चुभन को अपने आप में महसूस करने लगती है। एक घंटे बाद अहान निधि को देखता है जो उसे घूर रही थी। उसे ऐसे देख अहान ने अपनी एक आई ब्रो ऊपर करके उसे देखा तो निधि उसके पीठ पर अपने नाखून गिराते हुए बोली, आपने ये क्या किया? अहान उसे देखकर डेविल स्माइल करके बोला, क्या किया मतलब क्या है तुम्हारा? वही किया जो एक पति अपने पत्नी के साथ करता है। निधि उसे मारते हुए बोली, अगली बार आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे, समझे आप? अहान अपनी गर्दन हिलाते हुए, नहीं समझा, तुम समझाओ ना। निधि उसे घूरते हुए बोली, सदु कोबरा, जब तक आप मुझे आई लव यू नहीं कहते आप मुझसे दूर रहेंगे, समझे आप? अहान उसकी बात सुनकर मन ही मन हंस रहा था। उसने निधि के नाक को खींचते हुए कहा, लेकिन मैं क्यों तुम्हें ये सब कहूँ? अहान की बात सुनकर निधि को गुस्सा आने लगा था। उसने अहान को अपने ऊपर से धक्का देते हुए कहा, क्यों कहूँ से क्या मतलब है आपका? क्या आप मुझसे प्यार नहीं करते? उद्धरण चिन्ह। अहान उसके ऊपर से उठकर उसे गोद में उठाकर बाथरूम में ले जाते हुए बोला, मैंने तो तुम्हें ऐसा कुछ नहीं कहा।
अहान की बात सुनकर अब निधि को रोना आ रहा था। उसने अहान को देखा और बोली, मतलब आप मुझसे प्यार नहीं करते? अहान उसके मजे लेते हुए बोला, मैंने ऐसा भी कुछ नहीं कहा। अब निधि बुरी तरीके से चीर चुकी थी। उसने अहान को एक नज़र देखा और चुप होकर नीचे उतर गई। उसने अहान के मुंह पर बाथरूम का दरवाज़ा बंद कर दिया और अंदर बैठकर रोने लगी। उसने रोते हुए खुद से कहा, क्या वो मुझसे प्यार नहीं करते? क्या आरोही दी सच कह रही थी? सच ही होगा, मैं हूँ ही मनहूस, मुझसे कोई प्यार नहीं करता, सब मेरा बस इस्तेमाल करते हैं। मैं इतनी बुरी हूँ क्या कान्हा? निधि अपने ही ख्यालों में थी कि उसे अहान की आवाज़ सुनाई दी, और कितनी देर लगाने वाली हो, मुझे ऑफिस के लिए देर हो रही है। अहान की आवाज़ सुनकर निधि उठकर नहाने चली जाती है। नहाते वक्त भी उसके दिमाग में बस यही सब चल रहा था। थोड़ी देर बाद वो रेडी होकर बाहर आती है। उसे बाहर आया हुआ देख अहान बाथरूम में चला जाता है। निधि बस उसके पीठ को देख रही थी। उसे बहुत रोना आ रहा था। वो वैसे ही अपनी बैग लेकर नीचे चली जाती है। हॉल में नैना जी, दादाजी, कुलदीप जी, आदित्य और परी बैठकर शादी के बारे में डिस्कस कर रहे थे। निधि भी उनके पास जाकर बैठ जाती है। परी उसे देखकर बोली, तुम ठीक हो? तुम्हारी आंखें क्यों लाल है? निधि उसे देख बहाना बनाते हुए बोली, नहाते समय आंखों में साबुन चला गया था, इसलिए अभी भी थोड़ी जलन हो रही है। नैना जी अपने सर पर हाथ मारते हुए बोली, हे भगवान, इतनी बड़ी हो गई है और अभी तक बच्ची ही है। निधि अपना मासूम सा चेहरा बनाकर उन्हें देखते हुए बोली, माँ मैं अभी भी बच्ची ही हूँ और जल्दी बड़ा होने का मेरा कोई मन भी नहीं है। नैना जी उसके बालों को सहलाते हुए प्यार से बोली, तुम कितनी भी बड़ी हो जाओ, हमारे लिए बच्ची ही रहोगी। निधि ने उन्हें कसकर गले लगा लिया और दादाजी को देखते हुए बोली, दादू मुझे आपसे कुछ बात करनी थी। दादाजी बोलो मेरी बच्ची। निधि अपने मन में आई घबराहट को छुपाते हुए बहुत हिम्मत करते हुए बोली, दादू मैं पढ़ने के लिए बाहर जाना चाहती हूँ, प्लीज़ मना मत कीजिए। मैंने दादू से कहा था लेकिन अब शादी हो गई है तो प्लीज़ क्या मैं जा सकती हूँ? निधि को डर लग रहा था कहीं सब उसे जाने से मना ना कर दे। अगर ऐसा हुआ तो। दादाजी कुछ बोलते उससे पहले ही उन सबके कान में अहान की तेज आवाज आई, नहीं, तुम्हें जो पढ़ाई करनी है तुम यहीं रहकर करो, तुम्हें किसी ने रोका नहीं है, लेकिन तुम बाहर कहीं पर भी नहीं जाओगी। अहान की बात सुनकर सब निधि को देखने लगे। निधि अभी भी अहान को देख रही थी। अहान ने उसे इग्नोर किया और डाइनिंग टेबल पर जाकर बैठ गया। उसे डाइनिंग टेबल पर बैठा देख सब जाकर टेबल पर बैठ गए। पर निधि ने नैना जी को देखते हुए कहा, माँ मुझे भूख नहीं है, मैं कॉलेज जा रही हूँ।
आज देर हो गई है। ये कहकर निधि वहां से जाने लगी, लेकिन जाती इससे अहान ही अहान अपनी सख्त आवाज में बोला, मेरे घर में कोई खाने का अपमान करे ये मुझे पसंद नहीं, चुपचाप आकर नाश्ता करो, नहीं तो अगले एक वीक तक नाश्ता नहीं मिलेगा। अहान की बात सुनकर निधि भरे हुए गले से बोली, ठीक है मत दीजिए। ये कहकर निधि ने अपने बैग में रखे अहान के पैसे निकाले और उसके सामने टेबल पर रखते हुए बोली, आपके पैसे भी नहीं चाहिए, क्या भरोसा आप वो भी मांग ले। ये कहकर निधि तेजी से मैंशन के बाहर आई और अपनी बुलेट पर बैठकर वहां से कॉलेज के लिए निकल गई। मेंशन के अंदर सब अहान को देख रहे थे। उसने सबको घूर कर देखा और गुस्से से बोला, नाश्ता करिए सब, आपके लाड प्यार के कारण ही वो ऐसी हो गई है। अहान की बात सुनकर दादाजी गुस्से से बोले, तुम उससे प्यार से भी बात कर सकते थे, इतना रूड होने की कोई जरूरत नहीं थी तुम्हें। अहान ने बिना दादाजी को देखा रूडली कहा, वो मेरी बीवी है, मुझे क्या करना है वो मैं देख लूंगा, आप इन सब में मत पड़िए, शादी से पहले वो क्या करती थी इससे मुझे कोई मतलब नहीं, लेकिन अब शादी के बाद उसे सिर्फ खुद के बारे में नहीं सोचना चाहिए, वो the great business tycoon Ahaan Malhotra की बीवी है, इस बात का ध्यान उसे होना चाहिए। कुलदीप जी अपना सर हिलाते हुए धीरे से बोले, लो हो गया इसका फिर से चालू अपना बखान शुरू। अहान ने अपना नाश्ता शुरू कर दिया था, जिसे देख सब शांत हो गए थे। परी भी चुपचाप नाश्ता कर रही थी। उसे आदित्य से ज्यादा अहान से डर लगाता था। उसका गुस्सा कभी भी बाहर आ जाता था। जो अपने बीवी को नहीं छोड़ता वो हम जैसे को क्या छोड़ेगा। अहान ने अपना नाश्ता किया और सीधा बाहर जाने लगा। उसे जाता देख नैना जी बोली, बात कर लेना उससे, इतना गुस्सा ठीक नहीं, बच्ची है वो अभी। अहान आगे जाते हुए गुस्से से बोला, इतनी भी छोटी नहीं कि उसे कुछ समझ नहीं आता। नैना जी धीरे से, सच में ये बहुत बड़ा वाला अकडू है। परी उनकी बात सुनकर अपनी आंखें बड़ी बड़ी करके उन्हें देखने लगी, जिसे देख नैना अजीब सी हंसी हंसते हुए बोली, नहीं तो क्या, मेरे फूल सी बच्ची को रुला दिया। परी उनकी बात सुनकर आदित्य को देखने लगती है। आदित्य उसे प्यार से देखते हुए बोला, डोंट वरी, मैं तुम्हें ऐसे गुस्सा नहीं करूंगा। परी उसे कुछ नहीं बोलती और नैना जी से कहती है, माँ मैं आज आपके साथ आश्रम चलूंगी, मुझे घर बैठकर बोर होता है। नैना जी, ठीक है तुम तैयार हो जाओ, फिर हम चलते हैं। परी जी मैं अभी आई। परी वहां से सीधा कमरे में आ जाती है। उसके पीछे पीछे आदित्य भी आ जाता है। परी रेडी होकर बाहर आती है तो आदित्य उसके पास आकर उसके माथे को चूम कर कहता है, अपना ख्याल रखना और ये कुछ पैसे है अपने पास रखो। परी उसे देखने लगती है तो आदित्य उसे देखते हुए बोला, इतना कमाता हूँ, अब तुम्हें नहीं दूंगा तो किसे दूंगा ना, मेरा सब कुछ तुम्हारा और हमारे बच्चे का ही है, इसलिए प्लीज तुम बिना किसी झिझक के सब मांग लिया करो। परी को उसकी बात सुनकर बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन एक डर कहीं ना कहीं उसके मन में अभी भी था, जिस कारण वो आदित्य के साथ इतना ज्यादा फ्रेंडली नहीं हो पा रही थी। उसने अपनी गर्दन हिलाए और जाने लगी, जिसे देख आदित्य अपने घुटनों के बल बैठ गया और उसके पेट पर अपने होंठ रख दिए।
आदित्य के ऐसे छूने से परी के पेट में तितलियां उड़ने लगी थी। उसने खुद को कंट्रोल किया और आदित्य से बोली, माँ नीचे इंतजार कर रही है। आदित्य उसकी बात सुनकर खड़ा होता है और उसे लेकर नीचे चला गया। दूसरी तरफ निधि अपनी बुलेट तेजी से चलते हुए जा रही थी। उसे खुद पता नहीं था वो कहाँ जा रही है। उसकी आंखें इस वक्त बेहद लाल थी क्योंकि उसके दिल में बहुत दर्द हो रहा था। कोई नहीं था जो उसे समझ सके और नहीं कोई ऐसा जिसके साथ वो अपने दिल का हाल बता सके। निधि तेजी से गाड़ी चलाते हुए आगे बढ़ रही थी। तभी आगे से आ रही कार से वो टकरा जाती है और बुलेट लेकर नीचे गिर जाती है। च सिक्सटी टू कुछ राज की बातें। निधि के ऐसे गिर जाने से सामने से आ रही कार अपनी जगह रुक गई। इस गाड़ी का दरवाज़ा खुला और एक लड़का तेजी से गाड़ी से बाहर निकल आया। उसने जल्दी से निधि को उठा लिया और जैसे ही निधि को देखा वो एकदम से शौक हो गया। तेजी से टक्कर लगने के कारण निधि के सर में और हाथ पैर में बहुत से चोट आई थी। वो सर से खून ज्यादा बह रहा था। निधि बेहोश हो गई थी। उस लड़के ने निधि को गोद में उठाया और देखते हुए बोला, बेटू उठ जा, देख मैं हूँ तुम्हारा अक्को, प्लीज बेटू उठना। ये लड़का और कोई नहीं, अंकित वर्मा था। उसने निधि को गाड़ी में बैठाया और अपने गार्ड्स को निधि की बुलेट देखने का कहकर वो निधि को लेकर हॉस्पिटल चला गया। उसके चेहरे पर परेशानी साफ साफ नजर आ रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। वो तेजी से गाड़ी चलाते हुए हॉस्पिटल पहुंच गया। उसने निधि को फिर से गोद में उठाया और सीधा हॉस्पिटल के अंदर चला गया। दूसरी तरफ पलक का इंटरव्यू हो चुका था और वो सिलेक्ट भी हो गई थी। उसके साथ उसकी दोस्त विशु भी थी। पलक जब से ज्वाइंट हुई थी वो रोनित को बहुत परेशान करती थी, जिससे तंग आकर रोनित वो जहां बैठती थी वहां जाना ही छोड़ दिया था। इस वक्त रोनित अपने ही धुन में गाड़ी चलाते हुए ऑफिस जा रहा था। आज उसे बहुत जल्दी जाना था। तभी उसका फोन रिंग हुआ। रोनित ने फोन देखा तो उस पर अहान को फोन आ रहा था, जिसे देख रोनित ने हड़बड़ा कर फोन उठा लिया। वो अपने कान में लगा दिया। उसके फोन उठाते ही दूसरी तरफ से अहान उस पर बरस पड़ा, कहाँ मर गए, अभी तक ऑफिस नहीं पहुंचे, हमेशा देर होती है तुम्हें। अगर तुम पाँच मिनट में ऑफिस नहीं पहुंचे तो तुम्हें मैं अमेज़न के जंगल में छोड़ दूंगा। इतना कहकर अहान ने गुस्से से फोन काट दिया और निधि को फोन करने लगा, लेकिन निधि का फोन गिरने के कारण बंद हो गया था। अहान ने गुस्से से चौंतीस कॉल लगा दिए, लेकिन निधि का फोन स्विच ऑफ ही बता रहा था। अहान ने गुस्से से अपने चेयर पर लात मारी और चिल्लाते हुए बोला, मैं तुम्हें खुद से दूर जाने नहीं दूंगा स्वीटी पाई, तुम हमेशा मेरे साथ रहोगी। तुम्हें मैं कहीं और जाने नहीं दूंगा। जरूरत पड़ी तो घर में बंद कर दूंगा, लेकिन तुम मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाओगी।
अहान गुस्से से अपने काम पर लग गया था, लेकिन उसके दिमाग में अभी भी निधि ही थी। रोनित जो बस अहान की बातें सुन रहा था, उसके मुंह से अमेजन का जंगल सुनकर कांप गया। उसके दिमाग में अचानक से ख्याल आया, अहान ने गुस्से से रोनित को अमेजन के जंगल में छोड़ दिया है और रोनित उस डरावने जंगल में घूम रहा है। उसके आगे पीछे डरावने जानवर घूम रहे हैं और बहुत अजीब अजीब सी डरावनी आवाज़ें आ रही है। रोनित डर के कारण अपना पसीना साफ करते हुए जंगल में घूम रहा था कि अचानक उसके सामने डरावना भूत आ गया, जिसे देखकर रोनित जोर से चिल्लाया और उसकी कार जाकर एक जगह रुक गई। रोनित ने डर के कारण अपने आसपास देखा और अपने आप को गाड़ी में देख उसने चैन की सांस ली और बोला, खुश, अच्छा हुआ ये एक बस डरावना सपना था, कहीं सब में उस डेबल ने मुझे वहां पार्सल कर दिया तो। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, प्रभु मेरी रक्षा करना। रोनित रोनी सूरत बनाकर अपने आप से बातें कर रहा था। तभी उसके कार के कांच पर किसी ने जोर जोर से नॉक किया, जिससे रोनित घबरा गया और उस तरफ देखने लगा। उसने अपनी गाड़ी की कांच नीचे की ओर सामने देखा तो पलक वहां खड़ी उसे गालियां दे रही थी। गधे की औलाद, सुअर की पूंछ, जंगली भैंसा, मेरे ऊपर कीचड़ उड़ाया तुमने, आंख है या बटन दिखता नहीं क्या? रोनित जो पहले ही अहान की बात सुनकर परेशान था, अब पलक की बातें सुनकर वो और ज्यादा गुस्सा हो गया और जोर से चिल्लाया, चुप, एकदम चुप, अब कुछ बोली न तो इसी कीचड़ में तुम्हें नहला दूंगा, समझी सुअरी की बच्ची। पलक जो कब से रोनित को गालियां दे रही थी, उसने आवाज सुनकर नीचे झुककर देखा। अपने सामने रोनित को देख उसकी आंखें चमकने लगी और वो खुश होकर बोली, हाय वॉचमैन अंकल। रोनित ने जैसे ही ये सुना, उसका दिमाग घूम गया। उसने फ्रस्ट्रेटेड होकर उसके सामने हाथ जोड़ लिए और बोला, अरे मेरी माँ छोड़ मुझे और जाने दे, आज ऑफिस मत आना, मेरी तरफ से तुम्हें आज छुट्टी। ये कहकर रोनित जल्दी से कार स्टार्ट करके वहां से चला गया। उसके जाते ही पलक ने खुद को देखा और बुरा सा मुंह बनाकर वहां से चली गई। कॉलेज। अंश आज ईशा के पास बैठा हुआ था। अहान नहीं आया था, लेकिन उसे कुछ काम नहीं था, या कह लो किसी की याद में खींचा चला आया था। प्रोफेसर सामने खड़े होकर पढ़ा रहे थे, वही अंश ईशा का हाथ पकड़कर बैठा हुआ था, जिसे छुड़ाने की नाकाम कोशिश ईशा कर रही थी। दोनों देख जरूर सामने थे, पर उनका ध्यान पढ़ाई पर ना होकर एक दूसरे के उलझे हाथी पर था। ईशा ने धीरे से अंश का हाथ छुड़ाते हुए अपनी दबी आवाज में कहा, अंश प्लीज छोड़िए ना हाथ, कोई देख लेगा। अंश भी सामने देखते हुए अपनी दबी आवाज में बोला, पहले प्रॉमिस करो कॉलेज के बाद टीम मेरे साथ चलोगी, अगर हाथों के तुम्हारा हाथ छोड़ दूंगा वरना भूल जाओ। ईशा ने उसके हाथ पर चिमटी काटी और बोली, ठीक है, मैं चलूंगी आपके साथ।
लेकिन आप मुझे छह बजे से पहले घर छोड़ देंगे तभी मैं आपके साथ आ जाऊंगी। अंश ने उसे आंखें छोटी करके देखा और बोला, पहले तो तुमने ऐसा कुछ नहीं कहा, फिर आज क्यों? ईशा मायूस होकर बोली, आज भाई और पापा दो महीने बाद घर आ रहे हैं और भाई को पसंद नहीं कि मैं रात तक बाहर रहूं। अंश उसे देखकर बोला, तुम्हें देखकर तो नहीं लगता तुम्हारी फैमिली इतनी स्ट्रिक्ट होगी। ईशा भरे हुए गले से बोली, कभी कभी जो इसने जैसा दिखता है वैसा नहीं होता और मेरे बारे में बहुत कुछ ऐसा ही जो आपको नहीं पता। ईशा की बात सुनकर अंश ने उसके चेहरे को देखते हुए कहा, अगर तुम्हारे बाहर निकलने पर इतने बदीशे हैं तो तुम प्यार तो किसी से करती नहीं होंगी। अंश के सवाल सुनकर ईशा ने अपना सर झुका लिया और बोली, क्या फ़र्क पड़ता है इससे, लेकिन उस हद तक मैं जा नहीं सकती, नहीं तो भाई और पापा मुझे मारकर दफना देंगे। ईशा की बात सुनकर अंश ने ईशा का हाथ छोड़ दिया, जिसे देख ईशा ने अंश को देखते हुए कहा, क्या हुआ? अंश सामने देखते हुए बोला, कुछ नहीं। ईशा उसका हाथ पकड़ते हुए बोली, हम फ्रेंड हैं ना, बहुत अच्छे। अंश ने उसके हाथ से अपना हाथ छुड़ाते हुए कहा, नहीं। अंश की बात सुनकर ईशा ने उसका हाथ छोड़ दिया और बोली, फिर आप मुझसे बात क्यों करते हो? अंश उसे गुस्से से देखते हुए बोला, पागल हो गया था इसलिए। ईशा उसकी बात सुनकर नीचे देखने लगी, पर बोली कुछ नहीं। ये देख अंश गुस्से से बोला, ऐसी बात थी तो पहले ही बता देना चाहिए था ना, किसी के फीलिंग्स के साथ खेलते हुए पहले सोचना चाहिए। ईशा ने उसे देखा और बोली, पर मैं क्या किया? अंश गुस्से से चिल्लाते हुए बोला, कुछ नहीं किया, वो मैं ही पागल था जो तुमसे कुछ पूछा नहीं। अंश की आवाज़ तेज हो गई थी, जिससे सब लोग उसे ही देखने लगे थे। अंश गुस्से से अपनी जगह से उठ गया पर तेजी से क्लासरूम के बाहर चला गया। उसे ऐसे देख ईशा को बहुत रोना आ रहा था, इसलिए वो भी क्लासरूम से बाहर चली गई। प्रोफेसर गुस्से से उन दोनों को देख रहे थे। वो कुछ बोलते इससे पहले ही ईशा और अंश क्लासरूम के बाहर जा चुके थे। प्रोफेसर गुस्से से आकांक्षा, सोनिया, रोहन और राहुल को देखते हुए बोले, अगर और किसी और को भी जाना है तो अभी चले जाओ, कोई ज़रूरत नहीं मेरे क्लास में बैठने की जब पढ़ाई ही नहीं करनी होती। प्रोफेसर की बात सुनकर राहुल, रोहन, आकांक्षा और सोनिया जल्दी से अपनी बैग लेकर बाहर भाग गए। अंश अब तक कॉलेज से जा चुका था। उन दोनों को ऐसे जाते देख किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था हुआ क्या था उन दोनों के बीच। सोनिया आगे चलते हुए बोली, जरूर इन दोनों का झगड़ा हो गया होगा, उसके सिवा ये दोनों करते ही क्या है। आकांक्षा, मुझे नहीं लगता सोनी, क्योंकि अंश ऐसे नहीं है, वो हमेशा शांत ही रहते हैं और आज उन्होंने पूरे क्लास के सामने ऐसे रिएक्ट किया, जरूर कोई बड़ी बात होगी। आए रोहन, शायद कुछ और ही मैटर है जो हमें नहीं पता। राहुल, हमारी जग्गा जासूस भी कॉलेज नहीं आ रही, जब से शादी हो गई है वो तो जैसे कहीं गायब ही हो गई है। आकांक्षा, मैं निधि को कॉल करके पूछ लेती हूँ, शायद उसे कुछ पता हो। राहुल, नहीं जाने दो, उसे पता नहीं होगा तो वो टेंस हो जाएगी।
हम ईशु से ही बात कर लेते हैं। सोनिया, चलो जल्दी, नहीं तो वो चली जाएगी। चारों भी जल्दी ही ईशा के पीछे चली जाती है, लेकिन तब तक ईशा भी वहां से जा चुकी थी। अंश गुस्से से मल्होत्रा इंडस्ट्री चला जाता है और सीधा अहान के केबिन में चला जाता है। उसे वहां देख अहान की आंखें छोटी हो जाती है और वो अंश को देखते हुए बोला, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अंश अब भी गुस्से में था और उसके दिमाग में ईशा की कही हुई बातें चल रही थी। उसने वैसे ही गुस्से से कहा, क्यों, अब यहाँ भी नहीं आ सकता क्या? अहान ने उसे घेरी नजरों से देखा और बोला, अब बताएगा क्या हुआ है, या ऐसे ही मुंह को सील कर रखोगे? अंश ने अहान को देखा और अपनी नजरें झुकाकर बोला, कुछ नहीं। अहान ने उसे गुस्से से एक लुक दिया और उसे सब कुछ बता दिया। अंश की बात सुनकर अहान ने अपने सर को दोनों हाथों से पकड़ लिया और गुस्से से चिल्लाते हुए बोला, और एक बार नहीं अंश, और एक बार नहीं। अंश जल्दी से अपनी जगह से खड़ा हो गया और बोला, देखा, इसलिए मैं तुझे कुछ बता नहीं रहा था। अहान गुस्से से अपनी हाथों की मुट्ठियां बनाते हुए बोला, इस बार ऐसा नहीं होगा, समझा तू? अंश अपनी आंखों में आए आंसुओं को छुपाते हुए बोला, मैं समझ गया हूँ, तुम शांत हो जाओ अब। उद्धरण चिन्ह। अंश ने अहान को देखा और वो दोनों उठकर ऑफिस से बाहर चले गए। दूसरी तरफ हॉस्पिटल, अंकित निधि के पास बैठा हुआ था। उसे निधि के बारे में कुछ भी पता नहीं था। उसका फोन भी बंद था, जिस कारण वो किसी से कांटेक्ट भी नहीं कर पा रहा था। निधि हॉस्पिटल बेड पर अभी भी बेहोश पड़ी हुई थी। अंकित उसका हाथ पकड़कर बैठा हुआ था। उसका असिस्टेंट निधि के बारे में जानने की कोशिश कर रहा था, पर अभी तक उसे कुछ भी पता नहीं चला था, क्योंकि अहान ने शादी के बाद निधि की आइडेंटिटी छुपा के रखी थी। एक घंटे बाद निधि को होश आया। उसका सर बहुत तेजी से दुख रहा था। उसने अपना सर पकड़कर कराहते हुए कहा, आ, मेरा सर। उसे होश में आता देख अंकित के चेहरे पर खुशी छा गई। उसने निधि को आवाज लगाते हुए कहा, बेटू सब ठीक है, तुम्हारे सर पर चोट लगी है। च सिक्सटी थ्री निधि हॉस्पिटल में और दादू का गुस्सा। निधि के ऐसे रोने से अंकित बेचैन हो गया था। उसने निधि के बालों को प्यार से सहलाते हुए कहा, शू बेटू चुप हो जाओ, देखो तुम्हारा सर और दर्द करेगा, शांत हो जाओ। निधि रोते हुए बोली, अक्कू, निशु भाई कहाँ है? मॉम डैड सब कहाँ है? अंकित ने उसके आंखों में आए आंसुओं को साफ करते हुए बोला, ना मेरे बेटू, शांत हो जा, आइए रोते नहीं है। निधि, आप बताएं ना, कहाँ है मॉम डैड और भाई? अंकित, नहीं पता बेटू, मुझे बस इतनी खबर मिली है कि उस प्लेन क्रैश में कुछ लोग बच गए हैं, लेकिन वो कौन कौन है ये भी नहीं पता। मैंने बहुत कोशिश की लेकिन मुझे निशांत की और अंकल आंटी की कोई खबर नहीं मिली है, वो है भी कि नहीं ये भी नहीं पता।
अंकित की बात सुनकर निधि और रोने लगी और रोते हुए बोली, मुझे भी उनके पास जाना है, मुझे मॉम डैड चाहिए, मुझे चाहिए वो, कोई तो उन्हें ढूंढ दो। निधि को ऐसे रोते देख अंकित को बहुत बुरा लग रहा था। उसने निधि को शांत कराते हुए कहा, पहले तुम शांत हो जाओ बेटू, हम ढूंढेंगे उन्हें, ठीक है, लेकिन उसके लिए तुम्हें ठीक होना पड़ेगा। अंकित की बात सुनकर निधि ने जल्दी से अपनी आंखें साफ की और अपना सर हिलाते हुए बोली, मैं मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ। अंकित ने उसे बेड पर लेटा दिया और बोला, मैं डॉक्टर से मिलकर आता हूँ, तुम रेस्ट करो। निधि ने अपना सर हिलाया। अंकित ने एक नर्स को निधि के पास छोड़ दिया और खुद डॉक्टर के पास चला गया। डॉक्टर के केबिन में अंकित बैठा हुआ था। डॉक्टर ने अंकित को देखते हुए कहा, मिस्टर वर्मा, मिसेस वर्मा अब ठीक है, लेकिन उन्हें आज हॉस्पिटल में रखना होगा। कल सारे रिपोर्ट आ जाएंगे, तब हम आपको आगे की जानकारी दे पाएंगे। डॉक्टर के मुंह से निधि के लिए मिसेस वर्मा सुनकर अंकित की बहुत खुशी हो रही थी। वो सच ने निधि को बचपन से पसंद करता था, लेकिन कुछ मजबूरियों को चलते उसे निधि को छोड़कर जाना पड़ा था और जब से उसे निधि मिली थी उसने ठान ली थी वो जल्द से जल्द उससे शादी करेगा, इसलिए वो इस बार देहरादून आया था। डॉक्टर ने अंकित के आगे कुछ फॉर्म रख दिए। आई बोला, इस पर साइन करिए। अंकित ने देखा उस फॉर्म पर हस्बैंड का कॉलम था। अंकित ने मुस्कुराते हुए उस कॉलम में साइन किया और डॉक्टर से मिलकर निधि जिस वार्ड में थी उस वार्ड के अंदर चला गया। जब वो अंदर आया उसने देखा निधि आराम से सो रही थी। ये देख उसके चेहरे पर प्यारी सी मुस्कान आ गई। उसने नर्स को जन का इशारा किया और निधि के पास बैठकर उसके बालों पर हाथ चलाते हुए बोला, बस आज का दिन बेटू, फिर हम यहाँ से चले जाएंगे जहाँ सिर्फ हम दोनों की खुशियाँ होंगी। मैं तुम्हें बहुत खुश रखूंगा। अंकित इस बात से अनजान था कि जिसके वो सपने सजा रहा है वो पहले से ही डेविल की हो चुकी है। तभी उसके पास उसका असिस्टेंट आया और उसे देखकर बोला, बॉस आपसे बात करनी है। अंकित ने एक नज़र निधि को देखा और बाहर चला गया। दूसरी तरफ निधि के दादू आज बहुत दिनों बाद वापस लौट आए थे और निधि से मिलने मल्होत्रा मैशन गए हुए थे। उन्हें देख दादू, कुलदीप जी और नैना जी खुश हो गई। परी को नहीं पता था वो कौन है, इसलिए वो उन्हें देखने लगी। उसे ऐसे देख नैना जी उसके बालों को सहलाते हुए बोली, परी ये निधि के दादू है। फिर दादू को देखकर बोली, और अंकल ये हमारे आदि की पत्नी परी है। दादू ने परी के सर पर हाथ रखा और प्यार से बोले, बहुत प्यारी बच्ची है। दादू की बात सुनकर परी मुस्कुराते हुए उन्हें देखने लगी। दादू नवीन दादू से, कब आएगी बच्ची, अब तक तो कॉलेज की छुट्टी भी हो गई होगी। दादू की बात सुनकर सब परेशान हो गए। निधि सुबह ही घर से बाहर निकल गई थी। ना उसका फोन लग रहा था ना उसके बारे में किसी को कुछ पता था।
बात को संभालते हुए नैना जी बोली, वो अहान के साथ है, इसलिए आई नहीं है अभी तक, आप रुकिए, आते ही होंगे। नैना जी की बात सुनकर दादू ने अपना सर हिलाया। परी और नैना जी किचन में चली गई। वही दादू और कुलदीप जी तीनों आपस में बातें करने लगे। बहुत देर हो गई थी लेकिन ना अहान घर आया था ना निधि। रात के आठ बजे नैना जी सभी से, शायद वो दोनों बाहर ही खा कर आ जाएंगे, चलो हम खाना खाते हैं, आदि भी आया ही होगा। तीनों भी हमें सर हिलाकर डाइनिंग टेबल बैठ गए। तब तक आदित्य भी आ गया था। आज अहान नहीं था इसलिए सब खाते हुए बातें कर रहे थे। आदित्य ने परी को देखा और धीरे से बोला, कैसा रहा तुम्हारा दिन? परी खाते हुए, अच्छा था, बहुत अच्छा लगा बाहर जाकर, अब मैं रोज माँ के साथ जाऊंगी। आदित्य उसके चेहरे पर आई खुशी को देखते हुए प्यार से बोला, हम लेकिन अपना वो बेबी का ख्याल रखना। परी, जी। आदित्य उसके चेहरे को देखकर, क्या तुम ऐसी ही हो? परी कंफ्यूज होकर आदित्य को देखने लगी और बोली, मतलब? आदित्य, मतलब ऐसी शांत, जब मुझे मिली थी तब तो कितना गुस्सा करती थी, लेकिन जब से यहाँ आए हैं तुम कुछ बोलती ही नहीं हो। परी आदित्य की बात सुनकर उसे देखने लगी। उसे ऐसे देखता पाकर आदित्य ने डाइनिंग टेबल के नीचे से उसका एक हाथ पकड़ लिया। आदित्य के इस एक्शन से परी एकदम से चौंक गई। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा, जिसे महसूस कर उसने अपनी आंखें बंद कर दी। आदित्य अपनी तिरछी नजरों से उसे देख रहा था। खाने तक पूरा टाइम आदित्य ने उसका हाथ पकड़कर रखा हुआ था। सब खाना खाकर हॉल में बैठकर बातें कर रहे थे। परी भी सबके साथ बैठी हुई थी। उसे ऐसे बैठे देख नैना जी बोली, परी तुम जाओ, जाकर आराम करो। परी ने अपना सर हिलाया तो आदित्य उसे लेकर कमरे में चला गया। कुछ देर बाद अहान अंश के साथ मेंशन आ गया था। दोनों किसी बात पर सीरियसली डिस्कशन कर रहे थे। उसे आता देख दादू बोले, अहान तुम अकेले आए हो, निधि कहाँ है? अहान उसकी बात सुनकर अपनी जगह पर रुक गया और सबको देखते हुए बोला, कहाँ है मतलब, घर पर ही होगी ना, अब तो रात हो गई है। उसकी बात सुनकर निधि के दादाजी बोले, नैना तो बोली तुम्हारे साथ है, हम तो शाम से उसका इंतजार कर रहे हैं, कहाँ है वो? दादू की बात सुनकर अहान को बड़ा सा झटका लगा। अब तक उसके चेहरे के भाव देखकर सब अपनी जगह पर खड़े हो गए। फिर से वही सब, अब सब निधि के दादाजी को देखने लगे। अहान ने अपने दिल की शांत किया और बोला, मैंने तो उसे सुबह नहीं देखा, मैं कॉलेज नहीं गया था। उसकी बात सुनकर अंश बीच में ही बोल पड़ा, कॉलेज तो भाभी भी नहीं आई थी। अब सबकी नज़र अंश पर चली गई। अहान का दिल तेजी से धड़कने लगा। उसने बेचैनी से अपने सीने को सहलाया और अपने हाथ की मुट्ठियां बनाकर धीरे से बोला, ये लड़की जब देखो तब अपने मन की करती रहती है।
इसे तो आज मैं अच्छे से बताता हूँ। अहान बाहर जाने के लिए मुड़ा ही था कि उन सबके कानों में निधि के दादाजी की तेज आवाज़ सुनाई दी, अगर तुम सब मेरे बच्ची का ख्याल भी नहीं रख सकते हो तो मुझे बता दिया होता, मैं अपनी बच्ची को कहीं दूर भेज देता। उसके जान को खतरा है इसलिए मैंने उसकी जिम्मेदारी तुम्हें दी थी, लेकिन उसके साथ एक रिश्ता जोड़कर अगर तुम उसे सिर्फ जिम्मेदारी समझ रहे हो तो छोड़ दो मेरी बच्ची को, मैं खुद उसका ख्याल रख लूँगा। सॉरी नवीन, लेकिन तुम्हें भी पता है वो मेरे बच्चे की इकलौती निशानी है मेरे पास, उसे कुछ ना हो इसलिए मैंने उसे तुम्हारे बच्चे के लिए कहा था, ये जानते हुए भी कि इस घर में छोड़ो, मैं खुद देख लूँगा। ये कहकर दादाजी गुस्से से मल्होत्रा मेंशन से बाहर निकल गए। वही अहान उनकी बात सुनकर गुस्से से बाहर चला गया। वो बहुत रैश ड्राइविंग कर रहा था। अंश बेचारा डरा सहमा उसके पास बैठा हुआ था। अहान गुस्से में बोला, अगर इतनी ही फिक्र थी उसकी तो पहले ही मेरे लाइफ में उसे क्यों भेज दिया, बैठ जाते उसे गोद में लेकर, और अब जब उसे प्यार करने लगा हूँ तो मुझसे दूर करने की कोशिश कर रहे हैं, मुझसे उलझ रहे हैं। The great business take on Ahaan Malhotra से ये मैं होज नहीं दूंगा, आज उस लड़की को मैं छोड़ने नहीं वाला। अंश ने अपने सर पर हाथ मारा और खुद से बोला, क्या इंसान है, यहाँ सिचुएशन क्या है और ये इसका अभिमान कुछ कम नहीं हुआ। अंश ने उसे और सताते हुए कहा, ढूंढ जल्दी, नहीं तो पता चला कोई उसे उड़ा कर ले गया हो। अहान ने गुस्से से उसकी गर्दन पकड़ ली और उसके डैशबोर्ड की तरफ झुकाते हुए गुस्से से बोला, अपना ये मुंह बंद रख समझाना, नहीं तो आज तू हॉस्पिटल बेड पर लेटा मिलेगा। अंश ने अपनी गर्दन को छुड़ाते हुए कहा, सॉरी यार, तू देख भाभी का अभी तक पता नहीं चला, पता नहीं कहाँ होगी वो। अंश की बात सुनकर अहान ने जल्दी से किसी को फोन किया। अंश ने अपने गर्दन को सहलाते हुए अहान से कहा, ईशा से पूछ, शायद वहाँ हो। अहान ने ईशा को फोन लगाया तो दूसरी तरफ से ईशा ने फोन नहीं उठाया। उन दोनों को थोड़ा अजीब लगा। अहान ने उसे फिर से कॉल बैक किया। इस बार किसी लड़के ने फोन उठा लिया था। उस साइड से एक दमदार आवाज आई, कौन है और ईशा को क्यों फोन कर रहे हो? उसकी ऐसी आवाज़ सुनकर अहान को बहुत गुस्सा आया। उसे द ग्रेट बसी नेस टेक ऑन अहान मल्होत्रा से इस टोन में बात करने की हिम्मत कैसे हुई? अहान ने बहुत ही डरावनी तरीके से अपने घमंड भरी आवाज में कहा, मैं कोई भी हूँ, तू बस इतना बता ईशा कहाँ है? उद्धरण चिन्ह। उस साइड से ईशा का भाई गुस्से में बोला, इतनी रात को लड़की को फोन करता है, कौन है तू, सामने आ। उसकी बात सुनकर अहान बहुत एरोमेंट आवाज में बोला, अगर मैं सामने आया ना तो पेंट गीली हो जाएगी तेरी, मैंने जितना बोला उतना बता, तेरे से बात करके मुझे मेरा टाइम वेस्ट नहीं करना। दूसरी तरफ से, नहीं दूंगा फोन, क्या कर लेगा बे। अहान उसकी बात सुनकर गुस्से में बोला, इसकी तो, तू फोन से रहा है या तुझे फोन में घुसकर मारो। फोन पर इतना ज्यादा बार बढ़ते देख अंश शांति से बोला, क्या निधि भाभी आपके घर आई हुई है, बस ईशा को उतना पूछिए। अंश की बात सुनकर ईशा का भाई बोला, नहीं वो यहाँ नहीं है। अंश ने उसकी बात सुनकर उसे कहा, थैंक यू, हम बस इतना ही पूछना था, मंकी बॉय।
इतना कहकर अंश ने जल्दी से फोन काट दिया। तभी उसके फोन पर रोनित का फोन आया। अंश ने जल्दी से फोन उठा लिया और बोला, बोल कुछ पता चला? रोनित, यस अंश भाभी हॉस्पिटल में है, तू जल्दी आ जा, मैं यही हूँ। रोनित की बात सुनकर अंश ने अहान को देखा और बोला, हॉस्पिटल। अंश की बात सुनकर अहान का दिल धक से रह गया। उसने गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी और जल्दी से हॉस्पिटल के बाहर गाड़ी रोक दी। हॉस्पिटल के अंदर निधि सोकर उठ गई थी और अंकित उसे अपने हाथों से सूप पिला रहा था। तभी एक झटके के साथ वार्ड का दरवाजा खुला। च सिक्सटी फोर अहान और अंकित आमने सामने। इतने जोर से दरवाजा खुलने से निधि और अंकित का ध्यान सामने दरवाजे की तरफ गया, जहां अहान गुस्से से लाल हुआ उन दोनों को देख रहा था। अहान को वहां देख निधि की हालत खराब हो गई। उसने झट से अंकित का हाथ पकड़ लिया। उसे ऐसे डरा सहमा हुआ देख अंकित ने अपने हाथ में रखा बाउल साइड में रखा और निधि के बालों को सहलाने लगा। अहान सामने का नजारा देख गुस्से से भर गया। वो तेजी से निधि के पास गया और उसे अंकित से दूर करने लगा, लेकिन न ही अंकित ने निधि को छोड़ा और न ही निधि अंकित को। उन दोनों को ऐसे देख अहान का गुस्सा अब हद पार कर रहा था। उसके अंदर का डेविल अब बाहर आने को तैयार था। उसने गुस्से से निधि को देखा और जोर से बोला, निधि, ये क्या हरकत है तुम्हारी? छोड़ो उसे, नहीं तो फिर आगे जो होगा उसके लिए खुद को तैयार कर लो। अहान की बात सुनकर निधि ने अपनी गर्दन ना में हिलाते हुए कहा, मुझे नहीं आना आपके साथ, आप जाए यहाँ से। निधि की बात सुनकर अहान का चेहरा काला पड़ गया। उसने अपने माथे को मसल दिया और अपने दांत पिसते हुए बोला, तो तुम सच में नहीं आने वाली है ना? निधि ने अपने गर्दन ना में हिला दी और अंकित के हाथ को पकड़कर बोली, मुझे यहाँ से ले चलो अक्कू, हम यहाँ से दूर चले जाएंगे। अहान अपने गुस्से को पीते हुए फिर से बोला, ठीक है, अब तुम प्यार से नहीं मान रही तो मुझे अपना तरीका अपनाना पड़ेगा। अहान की बात सुनकर अंकित ने अहान को देखते हुए कहा, देखिए, अगर बेटू आपके साथ नहीं जाना चाहती तो प्लीज़ आप उसके साथ ज़बरदस्ती ना करें और उसकी हालत देखिए, उसका एक्सीडेंट हुआ है, उसे इतनी चोट आई है, आप उसे पूछने के बजाय उसे धमकी दे रहे हैं। आप हैं कौन जो उस पर इतना हक जता रहे हैं? अंकित की बात सुनकर अहान को बहुत गुस्सा आ रहा था। उस आदमी की हिम्मत कैसे हुई उसके सामने बैठकर ऐसी बातें करने की। अहान का ईगो हट हो रहा था। उसने अंकित के हाथ से निधि को छुड़ाया और गुस्से में बोला, तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ है और तुम इस घटिया से हॉस्पिटल में पड़ी हो, तुम्हारा फोन कहाँ है? अहान की बात सुनकर निधि को याद आया उसका फोन तो वहीं गिर गया था। उसने अपना सर झुका लिया, जिसे देख अहान बोला, एक दशमलव पाँच शून्य करोड़ का फोन था वो। अहान की बात सुनकर निधि की आंखें एकदम से बड़ी हो गई और वो अहान को अजीब नजरों से देखने लगी, जिसे देख अहान ने अपनी एक आईब्रो उचका कर उसे देखा, जिसे देख निधि जोर जोर से हंसने लगी और हंसते हुए बोली, कुछ भी मतलब बच्ची समझकर मुझे बहला रहे।
है। उसकी बात सुनकर रोनित बोला, भाभी बॉस सही कह रहे हैं, वो ब्रांड सिर्फ बॉस के लिए बनवाया जाता है, उनकी खुद के कंपनी में, और बॉस ने आपके लिए भी बनवाया था। रोनित की बात सुनकर निधि ने अपनी उंगलियों क्रॉस की ओर धीरे से अपनी गर्दन हाँ में हिलाते हुए बोली, आप झूठ बोल रहे हैं ना? रोनित ने उसे देखकर अपनी गर्दन हाँ में हिला दी, जिसे देख निधि के माथे पर पसीना आ गया। उसने घबराते हुए अहान को देखा जो उसे ही देख रहा था। निधि ने जल्दी से उसे गले लगा लिया और बोली, मुझे नहीं पता कहाँ गिर गया। अहान ने उसके बालों को सहलाया और उसके बालों को चूमते हुए बोला, मेरे लिए तुमसे बढ़कर कुछ नहीं है स्वीटी पाई, लेकिन आज जो तुमने किया है ना, मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा। नहीं ने पप्पी फेस बनाकर अहान को देखा और पाउट बनाकर बोली, अब मैं क्या करूं, मेरे पास इतने पैसे भी नहीं है। अहान ने रोनित को इशारा किया और निधि को देखता हुए बोला, चलो अब घर चलते हैं, सब परेशान है। निधि ने अंकित को देखा और फिर अहान को देखते हुए बोली, मैं अभी नहीं आऊंगी, मुझे बहुत जरूरी काम है, जब तक पूरा नहीं हो जाता मैं वापस घर नहीं आऊंगी। अहान ने उसके बालों को सहलाते हुए कहा, देखो निधि, जिद मत करो, चुपचाप घर चलो, तुम्हारा जो कुछ कम है मुझे बता दो, सब हो जाएगा। निधि ने अपनी टिमटिमाती आंखों से उसे देखा और बोली, पहले प्रॉमिस करिए तब ही मैं आपके साथ वापस आ जाऊंगी। अहान ने अपना सर हाँ में हिला दिया और तिरछी नजरों से अंकित को देख डेविल स्माइल करने लगा, जैसे कह रहा हो वो मेरी है, सिर्फ मेरी। अंकित गुस्से से अहान को देख रहा था। उसे और निधि को इतने क्लोज देख उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। निधि ने उसे अपने आप से दूर करते हुए बोली, छोड़िए ना वो सब, मुझे भूख लगी। अहान उसे और गुस्सा दिलाने के लिए निधि के गालों को चूमते हुए बोला, तुम कैसे गिरी और कौन था वो आदमी जिसने तुम्हारी ये हालत की है? अहान ने उसे बेड पर लेटा दिया और बोला, तुम आराम करो। उसे देख अंश आगे आते हुए बोला, भाभी आपको पता है आज क्या हुआ? अंश ने अपनी बत्तीसी दिखाते हुए कहा, आज मैंने एक मंकी बॉय से बात की। निधि ने उसे देखा और बोली, अब आप बताएंगे तभी तो मुझे पता चलेगा ना। निधि ने उसे अजीब नजरों से देखा तो अंश आगे बोलने लगा, लेकिन अहान ने गुस्से से उसे देखा और बोला, अच्छे बैग का इंतजाम करो और यहाँ से सब चलते बनो, मुझे मेरे आसपास कोई नहीं चाहिए। अहान की बात सुनकर अंश ने अंकित को देखा जो गुस्से से अहान को ही देख रहा था। उसे ऐसे देख अंश बोला, चलो बाहर, उन दोनों को अकेले छोड़ दो। निधि ने तिरछी नजरों से अहान को देखा फिर अंकित को। वो उससे बात करना चाहती थी पर अपने पास बैठे डेविल को वो और गुस्सा नहीं दिलाना चाहती थी, कहीं उसका घर से बाहर निकालना ही बंद ना हो जाए। अंकित ने अंश को देखते हुए कहा, देखिए आप जो कोई भी हो, प्लीज बेटू को अकेले छोड़ दीजिए और उसे परेशान करना बंद कर दीजिए। उसकी हालत ठीक नहीं है और जब तक उसके रिपोर्ट नहीं आ जाते वो यहाँ से नहीं जा सकती। अहान ने बहुत ही घमंड से उसे देखा और बोला, शायद तुम्हें ठीक से सुनाई नहीं दिया, मैंने कहा गेट लॉस्ट। अहान को ऐसे देख निधि गुस्से में बोली, आप आराम से बात करिए ना, हर बार क्या सब पर अपना रौब झाड़ते रहते हैं।
अहान ने उसे खा जाने वाली नजरों से देखा और अपने दांत पिसते हुए बोला, तुम्हें क्यों उसकी इतनी चिंता हो रही है? अहान की की बात सुनकर निधि तपाक से बोली, वो मेरे दोस्त है। और मैं मैं कौन हूँ? अहान ने अपनी आंखें छोटी करके उसे देखते हुए कहा। उसकी बात सुनकर निधि यहाँ वहाँ देखते हुए धीरे से बोली, मुझे क्या पता। अहान ने डेविल स्माइल लिए उसे देखा और बोला, अच्छा तुम्हें नहीं पता, कोई बात नहीं, अभी याद दिला देता है। हूँ। अहान की बात सुनकर निधि झट से उसे देखते हुए बोली, देखिए मैंने पहले ही कहा तीन था, जब तक आप मुझे वो नहीं कहते तब तक आप उसके बारे में सोचना भी मत। निधि की बात सुनकर अहान के चेहरे पर मुस्कान आ गई और वो निधि को छेड़ते हुए बोला, तुम किस बात की बात कर रही हो डार्लिंग? अहान की मुस्कान देख निधि झेप गई और जल्दी से अपनी आंखें बंद करते हुए बोली, आपने कुछ कहा? मैंने कुछ नहीं सुना। निधि की हरकत देख अहान हल्का सा मुस्कुरा दिया और उसके बालों को सहलाने लगा। उसने निधि के सर को सहलाते हुए खुद से कहा, स्वीटी पाई, अगर मैं दिखा नहीं रहा इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हें ऐसे देख मुझे अच्छा लग रहा है। तुम जल्दी से ठीक हो जाओ, फिर हम अपने रिश्ते को एक नाम देंगे और वो नाम होगा प्यार का। बहुत कुछ हासिल करना है, तुम्हारे साथ पूरी जिंदगी बितानी है और सबसे बड़ी बात तुम्हारे सारे उलझनों के जवाब मुझे ढूंढने हैं, तुम्हारे दिल ने दबे सारे राज बाहर निकालने हैं, तुम्हें दुनिया की सारी खुशियां देनी है, लेकिन शायद अब तक हम पास होकर भी दूर ही हैं। हम तन से तो एक हो गए, लेकिन शायद हमारे मन अभी तक एक नहीं हुए हैं। तुम्हारे इंतजार में कहीं सब कुछ गवा ना बैठूं। लगता है आज तक जो डेविल किसी के सामने नहीं झुका उसे तुम्हारे सामने झुकना पड़ेगा। फिर एक गहरी सांस छोड़ते हुए बोला, लेकिन अब क्या करे, प्यार किया तो झुकना ही पड़ेगा, लेकिन तब तक जब तक वो बात जायज हो। उद्धरण चिन्ह उद्धरण चिन्ह। ये कहकर खून ने निधि के बालों को फिर से चूम लिया, जिसे महसूस कर निधि अपनी आंखें खोलकर उसे देखा और पप्पी फेस बनाकर बोली, आपके इन किस्से मेरा पेट नहीं भरने वाला सदो, मुझे भूख लगी है। तब तक रोनित अपने हाथ में ट्रे लेकर अंदर आ गया, जिसे देख निधि जल्दी से बेड पर बैठने लगी। इसी चक्कर में निधि के हाथ में जोर से दर्द हुआ और वो कहराने लगी। उसे ऐसे देख अहान ने उसे गुस्से से देखते हुए कहा, आराम से, इतनी क्या जल्दी है, खाना कहीं भागा तो नहीं जा रहा। अहान को डांट सुनकर निधि ने सर झुका लिया और बोली, आप डांट क्यों रहे हैं? अहान ने अपने गुस्से को अपने अंदर ही दबा दिया और उसे प्यार से सूप पिलाने लगा। इस सूप की टेस्ट पहले वाले से अलग थी, जिसे टेस्ट करके निधि खुश होकर बोली, वाओ, ये कितना यम्मी है। रोनित ने निधि को देखा और बोला, भाभी ये हॉस्पिटल का नहीं है, अभी जस्ट होटल से बनवा कर लाया हूँ। उसकी बात सुनकर निधि ने उसे देखते हुए कहा, रोनी भाई आपको भी इन अनाकोंडा का बुखार चढ़ा है क्या, जो अपनी शेख ही बगार रहे हो? निधि की बात सुनकर अंश की हंसी छूट गई और वो जोर जोर से हंसते हुए बोला, हाँ हाँ, अब तुम भी कहो कि मैं द ग्रेट बसीनस टेक ऑन अहान मल्होत्रा का पट। अंश की बात सुनकर रोनित ने उसके पीठ पर मुक्का मारते हुए कहा, हाँ हाँ, dot dot dot, very funny. Nidhi मस्त अहान के हाथ से सूप पीते हुए सामने चल रही अंश और रोनित की नोकझोंक देख रही थी।
अंकित बस गुस्से से वहां बैठा हुआ था। उसने शान को पहचान लिया था, लेकिन वो जानबूझकर उसे ना पहचानने की कोशिश कर रहा था। वो बस यही सोच रहा था कि निधि और अहान का क्या रिश्ता है जो ब्लैक किंग कोबरा खुद अपने हाथों से निधि को सूप पिला रहा है, ऊपर से इतने प्यार से बात कर कर रहा है। वो डेविल तो किसी से सीधे मुंह बात तक नहीं करता, वो निधि के साथ इतना फ्रेंडली क्यों है और निधि भी उसके साथ कितना कंफर्टेबल है। अहान ने अंश को देखा और बोला, तुम घर फोन करके बता दो और इस झुंझुंदर को यहाँ से लेकर जाओ। स्वीटी पाई को अब रेस्ट की जरूरत है और हमें कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा। अंश ने अपना सर हिलाया। निधि ने अंकित को देखा और बोली, अक्कू हम कल बात करते हैं, आप अपना नंबर अंश भाई को दे दीजिए, मेरा फोन आने के बाद मैं आपसे कांटेक्ट करूंगी। निधि की बात सुनकर अंकित अपने दिल पर पत्थर रखकर रूम से बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद निधि ने बेड पर लेटने लगी, जिसे देख अहान ने उसे पकड़ लिया और बोला, पहले दवाई खा लो, बाद में सोना। अहान की बात सुनकर निधि ने अपना मुंह बना लिया और बोली, इस अड्डो को सब याद रहता है, ये नहीं कि दवाई की भूल जाए हुआ रियल सरियल डेविल नाग। अहान निधि की बात सुनकर उसके कान को काटते हुए बोला, मेरा दिमाग एक टाइम पर कितना वर्क करता है इसका आइडिया भी तुम्हें नहीं होगा, इसलिए दवाई खाओ और आराम करो। निधि ने सौ नखरे करके दवाई खाए और बेड पर लेट गई। अहान भी उसके पास लेट गया। दवाई के कारण निधि जल्द ही सो गई। अहान भी उसे देखते हुए सो गया था। अगली सुबह अहान की आंखें खुलते ही वो बाथरूम में जाकर फ्रेश हो गया और वार्ड से बाहर चला गया। अंश और रोनित एक दूसरे के कंधे का सहारा लेकर सो रहे थे। अहान ने उन दोनों को देखा, फिर अंकित को जो वहां बैठा बैठा सो रहा था। अहान ने घेरी सांस ली और डॉक्टर के केबिन में चला गया। जब डॉक्टर ने अहान को देखा वो जल्दी से अपनी जगह पर खड़ा हो गया और हकलाते हुए बोला, मिस्टर मल्होत्रा आप आप यहाँ? अहान उसे बैठने का इशारा करते हुए खुद चेयर पर बैठ गया और बोला, मेरे वाइफ की रिपोर्ट्स आ गई। अहान की बात सुनकर डॉक्टर को झटका लगा और वो बोले, जी मिसेस मल्होत्रा यहाँ पर। उसे भी नहीं पता था कि अहान की शादी हो गई है, इसलिए उसे बहुत बड़ा झटका लगा था। अहान ने उसे वार्ड नंबर और निधि का नाम बता दिया, जिसे सुनकर डॉक्टर ने अजीब नजरों से उसे देखा और बोला, लेकिन मिसेस निधि के हस्बैंड तो अंकित वर्मा है ना, कल ही उन्होंने फॉर्म फिल करते वक्त साइन किए हैं। डॉक्टर की बात सुनकर अहान के हाथ पैर गुस्से से फूल गए और उसने एक झटके से डॉक्टर की कॉलर पकड़ ली। सॉरी डियर रीडर्स, कल टू चैप्टर नहीं दे पाई थी क्योंकि मुझे और भी स्टोरी के चैप्टर अपलोड करने थे और आज भी थोड़ी बिजी थी। मैं कल जरूर कोशिश करूंगी टू चैप्टर देने की। च सिक्सटी फाइव अंकित और डॉक्टर की पिटाई। अहान के ऐसे पकड़ने से डॉक्टर घबरा गया और डरते हुए अहान को देखने लगा। अहान ने उसके कॉलर को बहुत पैर पकड़ा और वो अपने एक एक शब्दों को चबाते हुए बोला, वो सिर्फ मेरी है और उसका नाम निधि अहान मल्होत्रा है। The great बूसीनस टेक ऑन अहान मल्होत्रा की वाइफ, और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई बिना किसी जानकारी के किसी को भी पेपर साइन करने देने की? मैं तुम्हारा लाइसेंस रद्द करवा दूंगा। अहान की बातें सुनकर डॉक्टर की हालत खराब हो रही थी, डर के बारे उसकी आज तक मुंह से निकल नहीं रही थी।
उसने अहान के आगे हाथ जोड़ लिए और रोते हुए बोला, माफ करना मिस्टर मल्होत्रा, गलती हो गई, आगे से ध्यान रखूंगा। मेरा लाइसेंस मत बैन करिए वरना मैं मर जाऊंगा। अहान ने उसके कॉलर को एक झटके में छोड़ दिया और गुस्से में बोला, फाइव मिनट के अंदर मुझे सारे रिपोर्ट्स चाहिए। इतना कहकर अहान गुस्से से डॉक्टर को जोर से धक्का दे दिया और अपने लाल हुए चेहरे को लेकर तेजी से आगे बढ़ने लगा। उसके दिमाग में बार बार डॉक्टर की कही हुई बातें चल रही थी। निधि उस वर्मा की वाइफ है है। अहान को इतना गुस्सा आ रहा था कि उसका मन कर रहा था बस कोई उसके हाथ में आग का गोला रख दे और वो उसी से सबको तबाह कर दे। वही रोनित और अंश मजे से सो रहे थे। उनके पास वाली चेयर पर अंकित सोया हुआ था जो जस्ट अभी उठा हुआ था और निधि को देखने के लिए अंदर जाना चाहता था, लेकिन दरवाजे पर खड़े गार्ड्स उसे अंदर जाने नहीं दे रहे थे। अंकित को समझ ही नहीं आ रहा था वहां हो क्या रहा है। वो बस बाहर खड़े होकर सोच रहा था वो अंदर कैसे जाए। तभी अहान लंबे लंबे कदम लेकर उसके पास आया और सीधे उसके मुंह पर पंच मार दिया, जिससे अंकित सीधा रोनित और अंश ऊपर गिर गया। अपने ऊपर कुछ भारी चीज गिरते देख रोनित और अंश हड़बड़ाते हुए उठ गए और सामने खड़े डेविल को देखने लगे जो गुस्से से फुला हुआ था। अहान को देख अंश और रोनित छत से अपनी जगह पर खड़े हो गए, जिससे उनके ऊपर गिरा अंकित नीचे गिर गया। अंश ने अपने कानों को दो उंगलियों से पकड़ लिया और बोला, सॉरी भाई। ये कहकर रोनित और अंश साइड हो गए। वो दोनों अभी भी नींद में थे और ऐसे अचानक हुए इस हमले से दोनों सकते में आ गए थे। अहान ने अंकित को फिर से खड़ा किया और उसके मुंह पर एक और पंच मार दिया। अंकित अहान से छूटने की पूरी कोशिश कर रहा था, लेकिन अहान की पकड़ मजबूत होने के कारण अंकित खुद को छुड़ा नहीं पा रहा था। रोनित ने अंश का हाथ पकड़ते हुए धीरे से कहा, अंश ये बॉस इतना भड़के हुए क्यों है? कल तो कितना शांत थे। अंश हल्की आवाज में बोला, मुझे भी नहीं पता इस खड़ूस को क्या हो गया है, इसके अंदर का डेविल क्यों बाहर आ रहा है, पक्का कुछ मैटर हुआ है भाई, जा पता कर क्या कहीं ये डेविल इस सुपरस्टार की यही कब्र ना खोद दे और इसके फैन हमें ना गाड़ दे। रोनित वहां से जाने ही वाला था कि उसके कानों में अहान की आवाज आई जो गुस्से से अंकित को मारते हुए बोल रहा था, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई खुद को निधि का पति कहने की? उसका पति मैं हूँ, वो सिर्फ मेरी है और मरते दम तक मेरी ही रहेगी। आज मैं तुझे जान से मार दूंगा। अंकित बेहाल सा होकर अहान की बात सुन रहा था। क्या कहा था उसने, निधि उसकी पत्नी है, पर कैसे, वो तो अभी कितनी छोटी है, इस उम्र में उसने शादी क्यों की? वो मेरी थी, सिर्फ मेरी। अब तक जैसे अंकित के अंदर जान ही नहीं बची थी। उसके नाक और मुंह से खून निकल रहा था और चेहरे पर काले नीले निशान पड़ गए थे। बड़ी हिम्मत करके रोनित ने अंश को देखकर कहा, कुछ कर अंश, वरना आज तो ये इसे मारकर ही दम लेगा। रोनित की बात सुनकर अंश अपने होश में आते हुए जोर से बोला, अरे भाभी गिर गई। ये कहकर अंश ने कमरे की तरफ दौड़ लगाई। अंश की बात सुनकर अहान भी तेजी से कमरे के अंदर चला गया। उसके पीछे रोनित और अंकित भी चले गए। जब सब कमरे में आए, अंश फिर से कमरे के बाहर जाते हुए बोला, सॉरी आहू, लेकिन ये करना जरूरी था।
उद्धरण चिन्ह। इतना कहकर अंश रोनित को लेकर बाहर चला गया। अहान ने गुस्से से उसे देखा और उसके ऊपर वहां पर रखी पानी की बोतल फेंक दी, लेकिन वक्त रहते अंश ने दरवाज़ा बंद करना चाहा, लेकिन वो बोतल वहां खड़े गार्ड्स के सर पर लग गई। ये देख अहान ने निधि की तरफ अपनी मुंडी घुमाई, लेकिन अंश की आंखें बड़ी हो गई। गार्ड ने घूर कर अंश को देखा और उसके सर पर बंदूक तान दी। उस गार्ड के ऐसा करते ही अंश एकदम से हड़बड़ा गया और उस गार्ड के हाथ को झटक कर बाहर भाग गया। इन सब के शोर शराबे को सुनकर निधि की आंखें खुल गई, जिसे देख अहान उसके पास बैठकर उसके बालों को सहलाते हुए बोला, अब कैसा फील हो रहा है तुम्हें? निधि अपनी आंखें मलते हुए बोली, सर ने दर्द हो रहा है। अहान ने उसके माथे को चूम लिया और बोला, हम अभी घर जा रहे हैं। निधि ने अपनी गर्दन हाँ में हिला दी और बैट से उठने लगी। उसे ऐसे बैट से उठता देख अहान उसे ठीक से बैठाते हुए बोला, क्या हुआ? निधि, वॉशरूम जाना है। अहान निधि की अपनी गोद में उठाकर बाथरूम में जाकर खड़ा करता है। बाहर खड़ा अंकित ने अब उम्मीद ही छोड़ दी थी। थोड़ी देर बाद निधि बाहर आती है और अंकित को देखते हुए बोलती है, क्या हुआ को, आप ठीक है ना? अंकित अपना सर हिलाकर, मैं ठीक हूँ, बस तुमसे बात करनी थी अकेले में। निधि कुछ बोलती उससे पहले ही अहान जोर से बोला, बिल्कुल भी नहीं, तुम्हें जो भी बात करनी है मेरे सामने करो और जल्दी से जल्दी यहाँ से निकल जाओ। निधि ने बुरा सा मुंह बनाकर अहान को देखा और बोली, आप इतना चीड़ क्यों रहे हैं, आराम से भी बात कर सकते हैं ना। अहान ने गुस्से से अंकित को देखा और बोला, बिल्कुल भी नहीं। निधि ने अंकित को देखते हुए कहा, इन्हें कुछ कहना ही बेकार है, एक नंबर के सदू है ये। आप बताएं आपको ये चोट कैसे लगी, वो भी इतनी ज़्यादा कि आपका पूरा चेहरा ही डिज़ाइन हो गया है। अंकित को ज़्यादा बोलने को नहीं हो रहा था, उसका पूरा चेहरा दर्द कर रहा था। निधि की बात सुनकर अहान ने निधि के बालों को कान के पीछे करते हुए कहा, मैंने किया और तुमने जो अभी बोला ना उसका उधार रह गया है। अहान की बात सुनकर निधि की आंखें बड़ी हो गई और वो अहान को देखते हुए बोली, सिद्धू, आपने अक्कू को क्यों मारा, वो भी इतना ज़्यादा, आपका दिमाग तो ठीक है ना, या कहीं स्क्रू ढीला तो नहीं पड़ गया आपके दिमाग का? निधि को विश्वास नहीं हो रहा था, एक रात में अंकित की हालत ऐसी हो गई, लेकिन क्यों? निधि अपने मन में ही रोते हुए बोली, हे कान्हा, अच्छा हुआ हो मेरा एक्सीडेंट हो गया, वरना सुबह मैंने गुस्से से जो किया उसके बाद तो इस सफ़ेद नाग ने तो मेरी हालत खराब कर दी होती। इस अक्कू का तो सिर्फ मुंह सुजा है, मैं कहाँ कहाँ से योजक चिन्ह सूझ जाती। अहान आराम से निधि के चेहरे पर आए हाव भाव को देख रहा था। उसने निधि के कान में झुककर धीरे से कहा, ऐसी हालत करता ना तुम्हारी के दो दिन तक तुम्हें रूम में बंद कर देता, और अब तुम्हारी और एक हालत होगी, और वो है कि अब तुम अपने बुलेट को हाथ भी नहीं लगाओगी, यही तुम्हारी सजा है। निधि गुस्से से, सजा माय फुट, मेरी बुलेट को मुझसे कोई दूर नहीं कर सकता और मुझे सजा देने वाले आप होते कौन हैं?
अहान आराम से बोला, तुम्हारा पति स्वीटी पाई। निधि चीड़कर, देखिए गलती आपकी थी। अहान गुस्से से, टॉपिक नहीं चाहिए मुझे निधि। निधि चुप होकर अंकित को देखते हुए नकली हंसी हंसकर बोली, सॉरी अक्कू, वो क्या है ना, इनका दिमाग थोड़ा हिला हुआ है इसलिए जल्दी से वाइल्ड हो जाते हैं। तुम डॉक्टर को दिखाओ और अब घर भी चले जाओ इससे पहले कि तुम्हारे हाथ पैर टूट जाए। अंकित निधि को देखते हुए बड़े उम्मीद से धीरे बोला, क्या सच में तुम्हारी शादी हो गई है बेटू? निधि अपने सर पर हल्के से चपत मारते हुए बोली, अरे मैं तो आपको बताना ही भूल गई। हाँ अक्कू, ये मेरे devil husband अहान मल्होत्रा, मेरा मतलब। अहान की नकल उतारते हुए बोली, the great business take on Ahaan Malhotra. अभी दो महीने भी नहीं हुए हैं हमारी शादी को, अभी हम नए नए कपल हैं ना, इसलिए किसी को पता नहीं है। निधि की बात सुनकर अंकित के सीने में बहुत दर्द होने लगा था। उसने उम्मीद नहीं की थी उसका सपना यूं पल भर में टूट जाएगा। तभी अंश डॉक्टर के साथ अंदर आते हुए गाने लगा, छन से जो टूटे कोई सपना, जग सूना सूना लागे, जग सूना सूना लागे, कोई रहे ना जब अपना, जग सूना सूना लागे, जग सूना सूना है तो ये क्यों होता है जब ये दिल रोता है, रोए सिस्क सिस्क के हवाएं, जग सूना लगे, छन से जो टूटे कोई सपना, जग सूना सूना लागे, जग सूना सूना लागे। अंश को गाता देख रोनित ने उसके सर पर टपली मारते हुए कहा, क्यों बेचारे के जले पर नमक छिड़क रहा है? अंश गुस्से से, मेरा मन तो इसे पीटने का भी कर रहा है, इसके कारण भाभी हॉस्पिटल में है, देख तो मेरा यार कैसे सूख कर काटा हुआ है। अंश की बात सुनकर रोनित ने अपना सर हिलाया और बोला, लगता है तू पीट कर ही मानेगा। अंश धीरे से उसके कान में बोला, मुझे वो कुछ नहीं करता सकता, उसके सारे राज मेरे जेब में है और सबसे बड़ा तो वो जासमीन आने वाली है जल्द ही इंडिया, देखना कितना मजा आने वाला है। रोनित अपनी आंखें बड़ी करके, कौन? वो बाथरूम वाली तो नहीं? अंश बड़ी सी स्माइल के साथ, यस माय ब्रो, ये वही है। रोनित शौक से, ओमी गॉड, फिर भाभी। अंश निधि को देखते हुए, वो तो तोफ है तोफ, बस उन्हें थोड़ा राउडी बनाना पड़ेगा, तभी तो इस खड़ूस के मजे लेने में मजा आएगा। रोनित, ठीक है फिर अब आदि भाई की शादी के बाद हमारा मिशन भाभी होगी। अंश जोर से अपनी गर्दन हिलाते हुए, हाँ हाँ। डॉक्टर डरा सहमा अहान के सामने खड़ा था। उसके सर पर पट्टी बंधी हुई थी, जिसे देख निधि उन्हें देखते हुए बोली, आपके सर को क्या हुआ डॉक्टर? अहान डॉक्टर के हाथ में पकड़े रिपोर्ट को घूरते हुए बोला, कुछ नहीं, बस मैंने थोड़ा सा हिला दिया इन्हें तो ये गिर गए। निधि शौक होकर बोली, सच में आप कितने दुष्ट हैं। Ahaan, yes sweetie pie, I am true devil. Ahaan ने डॉक्टर को देखा और बोला, अब बोलो भी या ऐसे ही अपना मुंह सिलकर खड़े होने का इरादा है? अहान की बात सुनकर डॉक्टर हड़बड़ा गया और जल्दी से रिपोर्ट बताने लगा। रिपोर्ट बताने के बाद डॉक्टर वहां से चला गया। अहान ने निधि को गोद में उठा लिया और अंकित के पास जाकर बोला, मेरे स्वीटी पाई का फोन। अहान की बात सुनकर अंकित झेप गया और गुस्से से अपने जेब से निधि का फोन निकाल कर देने लगा।
जिसे देख अहान आगे जाते हुए बोला, रखो अपने पास, अपने हॉस्पिटल का खर्चा पे कर देना उससे। अहान की बात सुनकर निधि धीरे से बुदबुदाई, हाउ रूड। अहान ने निधि को एक लुक दिया और उसे लेकर हॉस्पिटल के बाहर आ गया। वैसे ही सभी गार्ड्स ने उसे घेर लिया। निधि उसके गोद में बैठी उसके चेहरे को देख रही थी। अहान ने उसे गाड़ी में बैठाया और वो सब मल्होत्रा मेंशन चले गए।